हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे चैनल Pariksha Plus पर। जैसा कि आपको इस सीरीज का बहुत ज्यादा इंतजार था, हमारी टीम के द्वारा इससे पहले भी घोषित किया जा चुका है कि हम आठ सौ प्रश्नों की श्रृंखला लेकर आ सक आ रहे हैं HINDI की, जो आपकी UPSSSC की लेटेस्ट पैटर्न जो अभी तक इसने दो हज़ार उन्नीस में पेपर कराया है उस पर आधारित है। यह सीरीज आपके लिए इस तरीके से फायदेमंद होगी कि जब आप एग्जाम में बैठेंगे तो कहीं ना कहीं जिस प्रकार से इसमें प्रश्नों को शामिल किया गया है आपको उन्हीं पैटर्न पर प्रश्नों को देखने को मिलेगा। तो यह जो टोटल आठ सौ प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं, ये प्रश्न संपूर्ण व्याख्या के साथ एक पीडीएफ के रूप में भी आपको मिलेंगे और साथ ही साथ जब आप वीडियोस पर बने रहेंगे इसमें आठ सौ प्रश्नों में, इसको मैंने पार्ट वाइज संकलित किया है, यानी जैसे भाग एक आएगा उसमें कुछ प्रश्न होंगे, सौ सौ प्रश्नों को लेकर मैंने इस सीरीज को चालू किया है और साथ ही साथ इसमें इन सौ प्रश्नों की व्याख्या इसी लेक्चर के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो वहां पर आपको पीडीएफ के तौर पर मिलेगा। सबसे अंत में आठ सौ प्रश्नों को एक साथ संकलित करके एक पीडीएफ आपको दे दी जाएगी। तो एकदम मेरे साथ आप तैयार हो जाएं। ये है मैं आपको एक क्विज सेशन के तौर पर कराऊंगा, यानी सबसे पहले मैं आपसे प्रश्न के बारे में चर्चा करूंगा, उसमें दिए गए विकल्पों पे, फिर कुछ सेकंड का मैं आपको समय दूंगा। दूसरी चीज दोस्तों, आपको यह ध्यान रखना है कि आप जहां पर बैठे हैं वहां यह जरूरी नहीं कि हाँ भाई जो है आप जब तक मतलब क्वेश्चन देख रहे हैं तो उसका जवाब आपको वहीं पर बोलना है, मन में ही बोल देना है कि हाँ इसका ऑप्शन ये सही होने वाला है। तो एक बार पूरी तरीके से कंसंट्रेट हो जाएं। और दूसरी चीज, ये जो पूरा का पूरा सीरीज आपका है आठ सौ प्रश्नों का, ये जो संकलन मैंने किया है, ये आठ सौ प्रश्न आपके इस तरीके से संकलित किए गए हैं कि जिसमें जितने भी आपके यूपी ट्रिपल एस सी, जैसे इस बार का जो इसका सिलेबस चल रहा है, ठीक है, जो आपका इसमें सिलेबस दिया है HINDI परिज्ञान एवं लेखन क्षमता जूनियर असिस्टेंट में, या यूपी ट्रिपल एस सी के कोई भी एग्जाम आपके होते हैं फ्यूचर में, तो उन सभी को लेकर ये रिलेटेड सारे क्वेश्चन न्यू फॉर्म किए गए हैं। हाँ, दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि जैसे ये जितने भी क्वेश्चन हैं, ऐसा नहीं है कि मतलब सिर्फ प्रीवियस ईयर ही है, जो यूपी ट्रिपल एस सी ने दो हज़ार उन्नीस में पेपर कराए हैं उन पेपर्स को ध्यान रखकर फिर उसके आधार पर तैयार की गई ये आठ सौ प्रश्नों की आपकी पूरी श्रृंखला है। तो एक बार पूरी तरीके से आप कंसंट्रेट हो जाइए और ये मान के चलिए कि अगर आप इस पूरे प्रश्नों को मेरे साथ आप कर लेते हैं हर दिन बैठ के, तो कहीं से भी आपको कोई समस्या नहीं आने वाली है। तो चैनल जिन लोगों ने अभी subscribe नहीं किया है वो जरूर subscribe कर। तो चलिए एक बार हम शुरुआत करते हैं इन सारे क्वेश्चंस की। एक एक क्वेश्चन मैं लेकर चल रहा हूं। सबसे पहला प्रश्न आपके सामने है। पहला प्रश्न कह रहा है कि चांद का मुंह टेढ़ा है कि रचयिता कौन है, यानी रचनाकार से संबंधित पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। चांद का मुंह टेढ़ा है, इसके रचयिता कौन है, सबसे पहला प्रश्न है। ठीक है, साहित्य से संबंधित प्रश्न है। अगर इस प्रश्नों में बात करूं विकल्पों की, पहला विकल्प दे रहा है आपका हरिश्चंद्र यानी भारतेंदु हरिश्चंद्र, दूसरा विकल्प है भवानी प्रसाद मिश्र, तीसरा दिया है गजानन माधव और चौथा विकल्प आपका दे रहा है गिरजा कुमार माथुर। इन चार विकल्पों में आप सोचिए कि इसका राइटर कौन है। एक बार फिर बताएं आप। अगर देखिए ये चांद का जो मुंह टेढ़ा है, अगर मैं इसके बारे में बात करूं आपसे कि इसका रचनाकार कौन है तो आपको मालूम होगा, ठीक है। जो लोग जानते हैं वो जवाब दे चुके हैं, कमेंट के कमेंट के माध्यम से भी आप हमें बता सकते हैं। लेकिन अगर इसके मैं सही उत्तर के बारे में बात करूं तो चांद का मुंह टेढ़ा है, ये भवानी माधव मुक्तिबोध के द्वारा लिखा गया एक कविता संग्रह है। यानी देखो UPSSSC आजकल ये भी पूछ रहा है कि ये किस विधा की रचना है। विधा मतलब प्रकार, ठीक है। जैसे क्या क्या होता है आपका, गद्य पर आधारित हो गया, कोई उपन्यास हो गया, कोई कविता हो गई, यात्रा वृत्तांत हो गया, ठीक है, या किसी की आत्मकथा है, या जीवनी है, या संस्मरण है, या रेखाचित्र है, तो इनसे संबंधित भी UPSSSC आजकल सवाल पूछ रहा है। तो पहले का जवाब हो गया कि गजानन माधव मुक्तिबोध के द्वारा लिखी गई आपकी कविता है क्या, चांद का मुंह टेढ़ा है। दूसरी चीज इसके बारे में और थोड़ी सी इंफॉर्मेशन अगर मैं आपको बताऊं तो ये एक जनवरी दो हज़ार चार को एक जनवरी दो हज़ार चार को यह भा, जो भारतीय आपका ज्ञानपीठ है उसके द्वारा यह प्रकाशित कराई गई थी, ठीक है। भारतीय ज्ञानपीठ के द्वारा एक जनवरी दो हज़ार चार को यह प्रकाशित कराई गई थी। गजानन माधव मुक्तिबोध की आपकी यह कविता का संकलन है। दूसरा प्रश्न आ गया, अनेक शब्दों से लेकर एक शब्द के लिए मोक्ष की इच्छा रखने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा, ठीक है। प्रश्न अच्छा है, मोक्ष की इच्छा रखने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा। यह अनेक शब्दों से एक है। पहला विकल्प है जिज्ञासु, दूसरा है मुमुक्षु, तीसरा है योगी और चौथा है आपका मुमुक्षु। चारों विकल्प आपके सामने है, सोचिए, जवाब दीजिए। पहला है जिज्ञासा, दूसरा है मुमूर्षु, तीसरा है योगी, चौथा है मुमुक्षु। जिन्होंने जवाब आपका ऑप्शन डी दिया है मुमुक्षु, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि मोक्ष की इच्छा रखने वाला जो व्यक्ति होता है, यानी इच्छा रखने वाला, वह मुमुक्षु कहलाता है। लेकिन सिर्फ अगर यहीं पर सवाल थोड़ा सा बदल दिया जाए और जो ये मोक्ष की इच्छा लिखा है, ठीक है, इसके बाद जो ये रखने वाला है अगर इसको हटा दिया जाए, सिर्फ आपसे पूछा जाए कि मोक्ष की इच्छा क्या होगी, तो मोक्ष की इच्छा आपकी होती है मुमुक्षा, ठीक है, मोक्ष की इच्छा आपकी बनती है मुमुक्षा। इसीलिए इन दोनों चीजों को ध्यान रखें कि मोक्ष की इच्छा आपकी मुमुक्षा होती है और मोक्ष की इच्छा रखने वाला वो व्यक्ति मुमुक्षु कहलाता है, ठीक है। दोनों पॉइंट आपके क्लियर हो गए। जिज्ञासु, जिज्ञासु उस व्यक्ति को कहते हैं जो जिज्ञासा की इच्छा रखता है, कुछ पूछने की इच्छा रखता है, ठीक है, और कुछ पूछने की इच्छा सिर्फ बात की जाए तो वो जिज्ञासा, कुछ पूछने की इच्छा रखने वाला वो जिज्ञासु, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। तीसरा जो आपका प्रश्न आने वाला है इसके बाद, ठीक है, वो भी अच्छा आपका प्रश्न है। इसमें देखिए ये आप संबंधित है आपके अनेक शब्दों से एक शब्द के लिए, वह स्थान जो पृथ्वी, चंद्रमा, सूर्य आदि लोकों के मध्य स्थित हो के लिए एक शब्द क्या होगा। पहला ऑप्शन दे रहा है क्षितिज, दूसरा है अंतरिक्ष, तीसरा है दैलोक, चौथा है अंतरिक्ष। अब देखिए कभी कभी आप जल्दबाजी में होते हैं तो यहां पर जैसे आप इसको पढ़ेंगे कि पृथ्वी, चंद्रमा, सूर्य आदि लोगों के मध्य स्थित स्थान, तो आप ऑप्शन बी चूज करके तुरंत भग जाएंगे, क्योंकि वहां आपके पास यह समय नहीं होता है, आप अपने आप पर यह जोर नहीं डालते हैं कि इसके लिए क्या सही है। ठीक है, यहां पर ऑप्शन बी जिन लोगों ने टिक किया वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहां अंतरिक्ष की जो आपकी वर्तनी लिखी है यह वर्तनी अशुद्ध है, इसीलिए थोड़ा सा इन चीजों को भी ध्यान रखना है आपको। इसमें जो आपका सही विकल्प है वह विकल्प आपका है डी, यानी चौथा विकल्प सही है कि अंतरिक्ष में ही पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा आदि जो है स्थित होते हैं, इनका विस्तार होता है। तो इसके लिए जो प्रयुक्त आपकी उपयुक्त वर्तनी होती है वो आपकी चौथा ऑप्शन है, चौथा विकल्प है, जिसको हम बोलते हैं अंतरिक्ष। तो ये चीजें साथ ही साथ आपको ध्यान लेकर चलना है कि मान लीजिए कहीं वर्तनी अशुद्धि है तो उसमें आप ना फंस जाएं। बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। अतुलनीय शब्द का समानार्थक, समानार्थक ठीक है, आप जानते हैं कि जब हम रचना के आधार पर शब्दों को पढ़ते हैं तो रचना के आधार पर आपके कई प्रकार के शब्द बनते हैं, उनमें से एक आपका समानार्थक भी होता है। कह रहा है प्रश्न, अतुलनीय शब्द का समानार्थक शब्द क्या है? ऑप्शन ए बोल रहा है आसमान, दूसरा बोल रहा है कि आवरणीय, तीसरा बोल रहा है असीम, चौथा बोल रहा है अद्वितीय। अब अब यहां पर आपको सोचना है, जवाब बताएं, अतुलनीय शब्द का समानार्थक शब्द क्या है? जहां पर आप बैठे हैं, मतलब लेक्चर देख रहे हैं, वहीं पर आप बोल दीजिए, कॉपी पेन है लिख लीजिए, कुछ भी है, लेकिन बोलते रहिए, comment करना है comment करिए, लेकिन आपको कुछ ना कुछ एक्टिविटी मेरे साथ करते रहना है ताकि आप पूरी तरीके तरीके से इस पर कंसंट्रेट हैं। बिल्कुल सही, जिन्होंने जवाब दिया है अद्वितीय, विकल्प चौथा जिन्होंने चूज किया है उनका जवाब बिल्कुल सही है, क्योंकि अतुलनीय का मतलब होता है, अगर हम देखें कि इसका शुद्ध HINDI मतलब क्या है, को इसका शुद्ध HINDI मतलब होता है जिसकी तुलना ना की जा सके। ठीक है, जिसकी तुलना ना की जा सके उसको बोलते हैं हम अतुलनीय। ठीक है, जिसकी तुलना ना की जा सके। अद्वितीय का अर्थ होता है जिसके समान कोई दूसरा ना हो, तो जब दूसरा है ही नहीं तो यहां भी तो तुलना की बात आ गई। तो अद्वितीय और अतुलनीय शब्द दोनों आपस में एक दूसरे के समानार्थक हैं। ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही हो गया। पांचवा प्रश्न बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न आपसे कह रहा है कि हितकांक्षी का अर्थ क्या है? हितकांक्षी का अर्थ क्या है, इनमें से कौन सा शब्द है? ठीक है, तो इसमें अगर हम देखें, पहला ऑप्शन दे रहा है कल्याण का, दूसरा दे रहा है प्रिय, तीसरा दे रहा है आपका सहायकारी, चौथा दे रहा है भलाई करने वाला। तो अगर इसका अर्थ हम देखें कि HINDI में हित का अर्थ होता है भला, ठीक है, या भलाई, और कांक्षी का अर्थ होता है यानी आकांक्षी, जिसको आप कहते हैं, जो किसी चीज की आपसे अपेक्षा रखता है। तो भला का आकांक्षी है आपका, यानी भला चाहने वाला है, तो उत्तर आपका सही होगा विकल्प डी। जिन्होंने विकल्प डी जवाब दिया है वो बिल्कुल सही है। पांच छठा प्रश्न है, सेना का पर्यायवाची है। यह प्रश्न इससे पहले UPSSSC में आ भी चुका है। सेना का पर्यायवाची है, पहला विकल्प आपका दिया है अनीक, दूसरा दिया है सैनिक, तीसरा दिया है अधि, चौथा दिया है अतनु। इन चारों में से आपको एक ऑप्शन चूज करना है। चलिए जल्दी से जवाब बताइए, जिनको मालूम है वो तुरंत comment करें, नहीं मालूम है वो भी comment करें, क्योंकि जब मैं आपको जवाब बताऊंगा तो जवाब से भी आपके कहीं ना कहीं मनोबल फिर से बढ़ जाएगा कि हाँ ये चीज यहां पर मेरी गलत हुई थी, इसको आगे से ध्यान रखना है। चलिए बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें सही है।
इनमें कौन सा ऑप्शन सही है comment करिए। बहुत सही, जिन लोगों ने इसमें comment किया है ऑप्शन ए के तौर पर, ठीक, अनेक, वो बिल्कुल सही है क्योंकि सेना का पर्यायवाची आपका अनेक होता है। ठीक है, अन्य विकल्पों में जैसा दिया है सैनिक दिया है, अधि दिया है, अतनु दिया है, यह कोई भी आपके सेना से संबंधित पर्यायवाची नहीं है। अगर मैं कुछ चीजों की और बात कर लूं कि सेना से संबंधित अन्य पर्यायवाची शब्द क्या क्या है, ठीक है, देखो डिस्कशन एक इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, आप वीडियोज बहुत सारे देखते हैं, क्विज देखते हैं, लेकिन वहां पर वो कहीं ना कहीं आपको नुकसान भी करते हैं। जब आप प्रश्न के साथ उसकी पूरी व्याख्या देखेंगे तो वो चीज आपको बहुत ज्यादा फायदा देने लगती है, क्योंकि एग्जाम में आपका उसी तरीके से माइंड सेट हो जाता है। दे, देखिए अगर सेना के अन्य पर्यायवाची शब्दों की मैं बात करूं तो सेना के अन्य पर्यायवाची शब्द होते हैं अनी, ठीक है, कटक, चमू भी बोलते हैं, सेना का एक पर्यायवाची शब्द है चमू, ये पूछा गया था, ठीक है, ध्यान रखिए। फौज और दल, ये दो चीजें तो आप जानते ही हैं, ये कॉमन सी है, लेकिन पर्यायवाची शब्दों में वही उठाता है जो थोड़ा सा टफ आपके बनते हैं। अनी, कटक, चमू, चमू इससे पहले पूछा जा चुका है, मैंने बताया, ठीक है। अन्य आप तो आप जानते ही हैं, फौज और दल, सैनिक इसका पर्यायवाची नहीं होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका सातवां है, कौन सा शब्द इसमें से आग का पर्यायवाची नहीं है या आग का पर्याय शब्द, पर्याय का मतलब होता है पर्यायवाची, ठीक है। अधिकतर आपको अब यही शब्द लिखा मिलता है कि पर्याय नहीं है, पर्याय का मतलब पर्यायवाची शब्द होता है, ठीक है। तो आग से देखें, विकल्प ए में दे रहा है अनल, दूसरा दे रहा है बी में हुतासन, तीसरा दे रहा है पावक, चौथा दे रहा है संपा। यहां पर सबसे पहले आप ये कोशिश करिएगा, आपको आता तो है लेकिन आप प्रश्न क्यों गलत करते हैं, क्योंकि प्रश्न पूरा नहीं पढ़ते। होता क्या है ना, इतनी जल्दबाजी होती है कि हमारा दिमाग हमसे पहले ही उस प्रश्न को पढ़ लेता है और वही चीज हमसे गलत होती है। तो ये बहुत ही कॉमन सी गलती है जो अधिकतर अच्छे एस्पिरेंट्स में पाई जाती है, और अगर आप अच्छे एस्पिरेंट हैं तो इन सब गलतियों को करके आपको बाहर नहीं होना है, ठीक है। इसलिए प्रश्न पूरा पढ़िए, कौन सा इनमें से आग का पर्याय नहीं है, पर्यायवाची शब्द नहीं है। विकल्प चारों आपके सामने है। चलिए, जिन लोगों ने comment किया है, ठीक है, कि ऑप्शन डी शंपा, शंपा आग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। क्यों? क्योंकि शंपा जो है यह विद्युत का पर्यायवाची है, ठीक है, शंपा विद्युत का पर्यायवाची है, शंपा शब्द आग का पर्याय नहीं है। तो विकल्प डी जिन लोगों ने comment किया है वो बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं अगले शब्द की ओर। निम्न में से रूढ़ शब्द कौन सा है? बहुत अच्छा प्रश्न आपके सामने आ चुका है। विकल्प ए है पशु, बी है विद्यालय, सी है आपका समतल और चौथा है वाचनालय, ऑप्शन डी। चलिए फटाक से बताइए इसका जवाब क्या होना चाहिए। रूढ़ शब्द, रूढ़, क्योंकि आप जानते हैं कि जब आप शब्दों को पढ़ेंगे तो शब्दों में जब आप रचना के आधार पर शब्द पढ़ने लगते हैं तो रचना के आधार पर शब्द कितने होते हैं? रचना के आधार पर शब्द बनते हैं तीन प्रकार। पहला बनता है आपका रूढ़ शब्द, दूसरा बनता है आपका, ठीक है, इसमें दूसरे में अगर हम बात करें कि एक तो आपका रूढ़ हो गया, दूसरा आपका बनता है यौगिक शब्द, ठीक है, जो मिलकर बनता हो, और तीसरा बनता है आपका योगरूढ़ शब्द। योगरूढ़ मतलब एक ऐसा शब्द जो बनता तो यौगिक की ही भांति है, लेकिन उसका अर्थ आपका एक विशेष हो जाता है, रूढ़ शब्दों की भांति हो जाता है, इसीलिए इसको योग रूढ़ शब्द कहा जाता है। तो रूढ़ शब्द वह शब्द होते हैं कि जिनका अन्य कोई सार्थक खंड आप ना बना सको, ठीक है, यानी ऐसे शब्द बोलो जिनकी इमेज आपके दिमाग में बन जाए। जैसा कुर्सी बोल दिया आपने, ठीक है, चारपाई बोल दिया, चारपाई तो मान लीजिए फिर भी आपका एक तरीके से योगरूढ़ की तरीके से काम करता है, या इसको यौगिक में रख सकते हैं, दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है। रूढ़ में ऐसे होते हैं जैसे गेंद बोल दिया आपने, कंघा बोल दिया, कुर्सी बोल दिया, तो इन सब की इमेज भी आपके साथ उसके दिमाग में आपके बन जाती है। तो रचना के आधार पर तीन प्रकार जो आपके होते हैं, ये पहचानने को UPSSSC के सिलेबस में है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए इस प्रश्न को मैंने डाला है। जिन लोगों ने विकल्प ए चुना है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि पशु का इससे कोई सार्थक खंड हम नहीं बना सकते। विद्यालय ये आपका यौगिक बन जाएगा, समतल भी वही है, ठीक है, समधनतल, वाचनालय ये भी वही है, वाचनधनालय। तो इसमें जो आपका है केवल विकल्प ए सही है कि रूढ़ शब्द आपका पशु होगा। बढ़ते हैं नौवें प्रश्न की ओर। नींबू का तत्सम क्या होगा? बहुत बढ़िया प्रश्न है। तत्सम और तद्भव ये जब आप पढ़ोगे उत्पत्ति के आधार पर शब्द, ठीक है, उत्पत्ति के आधार पर जब आप शब्दों को पढ़ना प्रारंभ करेंगे तो उसमें आता है तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। पांच प्रकार के शब्द बनते हैं। बहुत अच्छी पकड़ होनी चाहिए क्योंकि साठ प्रश्नों में आप समझ सकते हैं कि इनसे अच्छे खासे शब्दों से संबंधित अच्छे खासे प्रश्न आपसे पूछे जाने। नींबू का तत्सम ऑप्शन ए दे रखा है नींबू, बी है नींब, तीसरा है नीम और चौथा दो दे रखा है यह है नींबू। तो जिन लोगों ने विकल्प डी चुना है यानी ऑप्शन डी चुना है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि नींबू का तत्सम आपका नींबू होता है। बढ़ते हैं दसवें प्रश्न की ओर। संकीर्ण का विलोम शब्द क्या होगा? संकीर्ण का विलोम शब्द विकल्प देख लीजिए, विस्तीर्ण ऑप्शन ए है, बी है आपका अनुदार, सी है आपका उत्कीर्ण, चौथा है उदार। ठीक है, देखिए बहुत बार क्या होता है, HINDI है, HINDI में शब्दों का बहुत बड़ा खेल होता है। हाँ, हो सकता है कि ऐसे समान अर्थ बताने वाले शब्द हों जिनके विकल्प आप जानते हो, विलोम जानते हो, लेकिन यहां पर शब्द क्या है इस चीज पर गौर करिएगा, फिर उसका जवाब देने का आप जो है कहीं ना कहीं आगे बढ़िएगा उसके लिए। तो जिन लोगों ने अभी तक विकल्प इसका ए चुन लिया है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि नींबू का जो आप संकीर्ण का जो विलोम शब्द होता है ये विस्तीर्ण होता है। ठीक है, विकल्प ए एकदम सही है। आगे बढ़ते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न, अज्ञ का विलोम क्या होगा? इससे पुरानी परीक्षा में पूछा जा चुका है अज्ञ शब्द। ठीक है, अज्ञ का विलोम क्या होगा? विकल्प ए दिया है विज्ञ, दूसरा दिया है यज्ञ, चौथा दिया सी दिया है सर्वज्ञ और चौथा दे रखा अनज्ञ। ठीक है, सोचिए, बोलिए, comment करिए, लिखिए, जो भी कर रहे हैं वो साथ साथ करते चलिए। अज्ञ का विलोम अगर हम देखें तो ऑप्शन ए जो लिखा है विज्ञ, यही होता है। ठीक है, बिल्कुल सही है जवाब, जिन्होंने ऑप्शन ए चूज किया है वो बिल्कुल एकदम सही है। देखिए दोस्तों, अभी ये जो प्रश्न के स्तर हैं ये थोड़ा सा अभी मैं आपको मतलब एक तरीके से लो लेवल लेकर चल रहा हूं, इसके बाद प्रश्नों का स्तर बढ़ जाएगा। ठीक है, जहां आपको सोचना थोड़ा सा मजबूर करना होगा अपने आप को कि हाँ भाई इस विकल्प इस प्रश्न के लिए मैं क्या जवाब दूं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के लिए। बारह नंबर प्रश्न है अशुद्धि, क्योंकि वाक्य में अशुद्धियों से संबंधित आपसे सवाल पूछेगा। ये अशुद्धियां किन पर आधारित होती हैं? लिंग पर आधारित होती हैं, वचन पर आधारित होती हैं, ठीक है, संज्ञा से संबंधित होती है अशुद्धि, सर्वनाम से संबंधित होती है, विशेषण से संबंधित अशुद्धि होती है, लिंग से, वचन से तो हो ही गया, कारक से संबंधित अशुद्धि होती है, काल से संबंधित अशुद्धि होती है। अशुद्धियां बहुत प्रकार से बनती हैं। तो चलिए अगर इस प्रश्न पर मैं बात करूं तो प्रश्न नंबर बारह ध्यान से देखिए। अशुद्ध भाग का चयन करें। एक आपका वाक्य दिया है, उसको चार एक तरीके से पोर्शन में डिवाइड किया है। विकल्प ए में लिखा है दुनिया में मनुष्य की आवश्यकताओं के लिए, बी में लिख रखा है बहुत कुछ है परंतु उसके, सी में दिया है लोभ के लिए कदापि नहीं है, डी में दिया है कोई त्रुटि नहीं। अब इसकी त्रुटि के लिए अगर हमें इसको एक साथ जब हम मैच कराएंगे, पूरे को एक वाक्य के रूप में पढ़ेंगे, तभी हमें पता चल सकता है कि इसमें कौन सा अशुद्ध भाग है। तो ऑप्शन पूरे वाक्य को एक साथ अगर आप पढ़िए, दुनिया में मनुष्य की आवश्यकताओं के लिए बहुत कुछ है परंतु उसके लोभ के लिए कदापि नहीं है। अब इसमें क्या गलत है, comment करना चाहें comment करें, या जहां पर हैं आप वहां पर अपने मन में चूज करें। देखिए इसमें जो विकल्प सी की अगर मैं बात करूं, कदापि शब्द का इस्तेमाल हुआ है, कदापि शब्द का इस्तेमाल यहां पर गलत है। यहां पर जो इसकी जगह पर होना चाहिए यह प्रयुक्त होना चाहिए कुछ, ठीक है, उसके लोभ के लिए कुछ नहीं है या कुछ भी नहीं है, कुछ भी सबसे उपयुक्त बनना है। यहां पर जो चूज होना चाहिए, जो यहां पर शब्द आना चाहिए इसकी जगह पर, कदापि की जगह पर कुछ भी शब्द का हम प्रयोग करेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बारह के बाद तेरह नंबर, गाह प्रत्यय के संयोग से निम्न में से कौन सा शब्द नहीं बना है? ठीक है, प्रत्यय क्या है? गाह। प्रत्यय कहां लगते हैं? शब्दों के पीछे। उपसर्ग कहां लगते हैं? शब्दों के आगे, ध्यान रखिएगा। ठीक है, उपसर्ग और प्रत्यय से कम से कम चार प्रश्न पूछेगा साठ में। ठीक है, पहले ही बता दे रहा हूं, कम से कम साठ चार प्रश्न आने हैं, तो उसके लिए तैयार रहिएगा। ऑप्शन ए देखिए दरगाह, बी दे रखा है कब्रगाह, सी दे रखा है आगाह, चौथा दे रखा है बंदरगाह। ठीक है, गाह प्रत्यय से हमें देखना है। चलिए आप सोचिए और फट से बताइए कि इसका जवाब क्या है। बिल्कुल बिल्कुल, जहां बैठे हैं वहां से comment कर सकते हैं, या आप यूट्यूब देख चैनल पर ये वीडियो के नीचे comment करते रहें। लास्ट में आप लिखते भी रहें, जहां पर भी होगा, जब पीडीएफ देखें तो आप मैच करके जरूर एक बार comment करें, मेरे इतने सवाल सही हुए। ठीक है, और ये आपको ये क्विज कैसी लग रही है इसके बारे में भी थोड़ा सा आप comment करते रहें, ताकि हमारा भी हौसला हौसला जो है बढ़ता रहे और हम अच्छे से अच्छे प्रश्नों को आगे आपके लिए संकलित कर सकें।
ये प्रश्न श्रृंखला लगातार चलने वाली है जो आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा। बिल्कुल सही जवाब इसका देखते हैं। इन चारों में तेरह नंबर का जो प्रश्न है, इन चारों में अगर हम देखें ऑप्शन सी जिन्होंने चूज किया है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि आगाह शब्द में गाह प्रत्यय का इस्तेमाल नहीं हुआ है। अन्य जो लिखे हैं दरगाह, कब्रगाह, बंदरगाह, इन सभी में कहीं ना कहीं गाह प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो जिन लोगों ने विकल्प सी चुना था वो बिल्कुल सही है। चौदह नंबर प्रश्न, उत्थान शब्द में कौन सा उपसर्ग है? चलिए सोचिए। ऑप्शन ए दे रखा है आपका बड़ा ऊ है, ठीक है, फिर बी दे रखा है उत्ति, फिर सी दे रखा है उत और चौथा दे रखा है उ। उत्थान शब्द में उपसर्ग, उपसर्ग शब्दों के आगे जुड़ने वाले शब्दांश होते हैं। प्रत्यय और उपसर्ग की अगर परिभाषा देखें, मंडी परिषद में जैसा पूछा था, तो ये शब्दांश होते हैं, यानी शब्दों के अंश होते हैं, इस चीज को ध्यान रखिएगा, ठीक है। उपसर्ग और प्रत्यय क्या होते हैं? शब्दांश होते हैं, शब्दों के अर्थ होते हैं। तो चलिए बताइए, उत्थान शब्द में कौन सा उपसर्ग है? चारों विकल्प सामने हैं। बिल्कुल सही, जिन्होंने सी जवाब दे रखा है वो एकदम सही है। विकल्प सी जिन्होंने चुना है वो एकदम हंड्रेड परसेंट राइट है। अगर उत्थान शब्द के बारे में बताऊं आपको तो उत्थान शब्द उत धन थान से मिलकर बनता है। तो इसमें जो उत है ये कहीं ना कहीं क्या है आपका उपसर्ग ही तो है। तो जिन्होंने ये चुन लिया है उत, यानी विकल्प सी चुना है, वो बिल्कुल सही है कि उत्थान शब्द में आपका उत प्रत्यय आता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जो अभी आया था वह मेरा भाई है, बहुत बढ़िया प्रश्न है, ठीक है। जो अभी आया था वह मेरा भाई है, इस वाक्य में जो अभी आया था क्या है? चलिए दिमाग लड़ाइए। पहला ऑप्शन है पदबंध, दूसरा है समस्त पद, तीसरा है पद, चौथा दिया है उपवाक्य, ठीक है। चलिए चूज करिए फट से और बताइए इसमें ऑप्शन क्या है। जिन लोगों ने यहां पर विकल्प डी को चुना है उपवाक्य, वो बिल्कुल सही है। जो अभी आया था वह मेरा भाई है, ठीक है। इसमें जो पहला आपका दिया हुआ खंड है यह उपवाक्य है। वाक्य वो होता है जिसमें संपूर्ण अर्थ निकलता है, लेकिन उपवाक्य वह होते हैं जिनमें अर्थ तो पूरा निकलता है लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बाकी रह जाता है, ठीक है। ये एक तरीके से उस वाक्य के सहायक होते हैं, उस वाक्य के अर्थ निकलने में सहायक होते हैं, उनको उपवाक्य कहा जाता है। उपवाक्य के बारे में थोड़ी सी डिटेल के बारे में बात करूं तो उपवाक्य आपके तीन प्रकार के बनते हैं, ठीक है। तो ये चीजें आपको इससे पहले भी मैंने थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस भी मैंने किया है कि ये सब कैसे किया, इसे आपको पढ़ना है। पदबंध के बारे में भी मैंने बता रखा है। अगर मैं बात करूं जो अभी आया था ये किस प्रकार का उपवाक्य है, तो ना तो संज्ञा है, ठीक है, ना आपका एक तरीके से इसमें तीन में से अगर चूज करें तो सबसे राइट होगा, क्योंकि जो अभी आया था ये कहीं ना कहीं किसी की विशेषता बता रहा है, तो ये किसका है? विशेषण उपवाक्य है। बिल्कुल सही है, विशेषण उपवाक्य है, ये पहचानने को आ सकता है, इसलिए मैंने आपसे ये प्रश्न पूछ लिया है। अगला प्रश्न है सोलह, क्या सुंदर फूल है? क्या सुंदर फूल है, किस प्रकार का वाक्य है? अब ऑप्शन दे रख, दे रखा है विस्मयवाचक, दूसरा दे है विधानवाचक, तीसरा है प्रश्नवाचक, चौथा दे रखा है संकेतवाचक। देखिए UPSSSC में जो वाक्य है, वाक्यों से संबंधित सिलेबस कोई भी है, किसी भी परीक्षा का है, उसमें दे रखा है कि रचना के आधार पर जो वाक्य होते हैं उनसे संबंधित प्रश्न शामिल किए जाएंगे। रचना के आधार पर बनते हैं कितने? तीन प्रकार के। पहला आपका होता है सरल वाक्य, दूसरा बन जाता है संयुक्त वाक्य और तीसरा बन जाता है आपका मिश्र वाक्य। इन तीन प्रकार के वाक्यों से संबंधित सवाल आपके UPSSSC के सिलेबस में है, ठीक है। मिश्र वाक्य, इनसे संबंधित आपको सीधा सीधा प्रश्न देता है कि उपरोक्त वाक्य किस प्रकार का है इन तीनों में से। लेकिन यह भी प्रश्न एक बार डाला गया है क्योंकि वाक्य की रचना दो प्रकार से, पहला तो मैंने बता दिया रचना के आधार पर, दूसरा होता है आपका एक तरीके से अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर लगभग आपके आठ से दस प्रकार के शब्द बन जाते हैं, वाक्य बनते हैं, जिनमें बहुत सारे आते हैं, विधानवाचक, प्रश्नवाचक, आज्ञावाचक, ठीक है, निषेधवाचक, सकारात्मक, ये प्रश्न इस टाइप के बनते हैं। तो इसमें अगर हम देखें कि ये किस प्रकार का वाक्य है, तो क्या सुंदर फूल है, यानी एकदम आप वंडरफुल वाली फीलिंग ले लिए, ठीक है, आश्चर्य हो गए, विस्मयवाचक ये वाक्य का उदाहरण है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। सत्रह नंबर प्रश्न है, सजातीय लघु तथा दीर्घ स्वरों को मिलाकर। अब यहां से प्रश्न आपको अच्छे मिलने लगेंगे, ठीक है, क्योंकि अगर आपने व्याकरण HINDI जैसा UPSSSC आजकल सिलेबस लेकर चल रहा है उस तरीके से अगर आपने नहीं पढ़ा है, सिर्फ आप सोच रहे हैं कि हम कोई क्विज पढ़ के चले जाएंगे और हमारा सही हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। आपको कहीं ना कहीं व्याकरण का ज्ञान आज UPSSSC के सिलेबस के अनुसार होना चाहिए, ठीक है। सजातीय लघु तथा दीर्घ स्वरों को मिलाकर दीर्घ होने का लक्षण किस संधि में होता है? बहुत बढ़िया प्रश्न है, विकल्प देख लेते हैं। दीर्घ संधि, बी दे रखा है वृद्धि संधि, सी दे रखा है गुण संधि और डी दे रखा है अयादि संधि। चलिए बताइए कौन सा विकल्प इनमें से सही है? जो जहां पर है वहीं बोल सकते हैं, बिल्कुल बताइए। सोलह नंबर सत्रह नंबर प्रश्न का आपका जवाब क्या है बताइए। सजातीय लघु तथा दीर्घ स्वरों को मिलाकर दीर्घ होने का लक्षण किस संधि में आता है? ठीक है, जिन्होंने जवाब चुना है विकल्प ए दीर्घ संधि, वह बिल्कुल सही है। दीर्घ संधि में क्या होता है कि जहां पर कोई छोटी मात्रा है यानी लघु मात्रा है और लघु मात्रा के साथ लघु या दीर्घ मात्रा है पहले भी आपके स्वर शब्द के अंतिम वर्ण में, और उसका मिलान लघु या दीर्घ मात्रा किसी से भी हो रहा है, मतलब समान स्वर स्वर्ण होना स्वर होना चाहिए, मतलब आ या बड़ा आ है तो इसका मेल आ या बड़ा आ से ही हो, इसीलिए मैंने एक शब्द का इस्तेमाल किया समान सस्वर स्वर, ठीक है, समान सस्वर वर्ण होने चाहिए, मतलब एक जैसे ही वर्ण हो, यानी आ, आ का मेल है तो आ, आ से ही होना चाहिए। इसमें क्या होता है दीर्घ में कि इनकी मात्राएं चाहे आपका लघु है, छोटा आ का मेल बड़ा आ से हो रहा है या छोटा आ का मेल आ से हो रहा है, तो इन दोनों के स्थान पर आपका जो मात्रा सबसे अंत में आएगी जो मात्रा आएगी वो बड़ा आ की होगी। ऐसे ई में होता है, उ में होता है, ये हर जगह पर फॉलो होता है। तो ये दीर्घ संधि का आपका उदाहरण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वार्तालाप का सही संधि विच्छेद क्या होगा? बहुत बढ़िया प्रश्न है। संधि विच्छेद से संबंधित आपको ये सामने प्रश्न है। विकल्प ए दे रहा है वार्ता धन अलाप, बी दे रखा है वार्ता धन अलाप, चौथा दे रखा है आपका वार्ता धन अलाप, सी यानी, और चौथा दे रखा है वार्ताह धन आलाप। चलिए बताइए, बिल्कुल एकदम कूल माइंड से अपने आप को कंसंट्रेट करते रहिए और बताइए इसका जवाब क्या सही है। मैं थोड़ा देर आपको समय दे रहा हूं, बिल्कुल जो जहां पर है वहीं comment करते रहिए, क्योंकि ये चीजें, ये क्विज आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद तभी साबित होगा जब आप इसमें पूरी तरीके से अपने आप को घोल देते हैं, इसमें रम जाते हैं। तो जिन्होंने अभी तक इसका अठारह नंबर प्रश्न का जिन्होंने जवाब दिया है विकल्प बी, वो एकदम बिल्कुल सही है, क्योंकि इसका संधि विच्छेद सही है आपका ऑप्शन बी में। वार्ता धन आलाप जब आप करेंगे इसका संधि विच्छेद तो उससे मिलकर बनता है वार्तालाप। ठीक है, मैं डिटेल इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जो भी व्यक्ति हैं आपके जो दोस्त हैं अभी नई तैयारी कर रहे हैं, उनको भी आप इस चैनल के बारे में जरूर बताएं, क्योंकि अगर आपने नहीं पढ़ा है किसी अच्छी किताब से भी तो मैं आपको उतनी डिटेल बता दूंगा कि जितने की किसी अच्छी बुक में दिया है, और आपका लेवल वहां पहुंच जाएगा कि आप किसी भी एक अच्छे कंपटीशन जिन्होंने जिसने तैयार किया है उसके बराबर रखें। उन्नीस नंबर है, भारतीय दृष्टि आध्यात्मिक है जबकि पाश्चात्य दृष्टि का आधार क्या है? विकल्प ए दे रखा है भौतिक, बी दे रखा है पदार्थवादी, सी दे रखा है निरीश्वरवादी, डी दे रखा है विभाजन। ठीक है, चारों में से चूज करना है, जो आपको उपयुक्त लग रहा है वह विकल्प आप तुरंत चूज करके और जवाब दे सकते हैं। भारतीय दृष्टि आध्यात्मिक है, ठीक है, जबकि पाश्चात्य, पाश्चात्य का मतलब हुआ वेस्टर्न, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, HINDI में बोलते हैं पश्चिमी, ठीक है, वेस्टर्न कल्चर, उनकी दृष्टि का आधार क्या है? देखिए इसमें चारों ऑप्शन में जिन्होंने चूज कर लिया है आपका ऑप्शन ये वो बिल्कुल सही है, क्योंकि पश्चिम जगत भौतिकवादी है। ठीक है, पश्चिम जो आपका जगत है या पाश्चात्य जो दृष्टि का आधार है वो भौतिकवादी है। हम लोग अध्यात्म पर बढ़ गए और पश्चिम वाले किस पर बढ़ गए? पश्चिम वाले खोजों पर बढ़ गए, इसलिए पश्चिम वाले विज्ञान में बहुत ज्यादा आगे हो गए और हम लोग अध्यात्म में बहुत ज्यादा आगे हो गए। ठीक है, पूर्व और पश्चिम में मेन अंतर यही है। बीस में अगर बढ़े, बीस नंबर का प्रश्न आपका दिया है आपके सामने कि कौन सा सही सुमेलित है। ऑप्शन ए दे रखा, दे रखा है अनुरक्ति विरक्ति, बी दे रखा है असमय कुसमय, सी दे रखा है अवसर सुअवसर, डी दे रखा है दीर्घायु चिरायु। इन चारों में से एक तरीके से आपको चूज करना है कि कौन सा सही सुमेलित है। तो बिल्कुल जिन्होंने ऑप्शन ए जवाब चूज किया है वो बिल्कुल सही, क्योंकि अनुरक्ति और विरक्ति आपस में विलोम शब्दों के युग्म है, अन्य जो है समानार्थक शब्द हैं। तीनों विकल्पों में असमय कुसमय समानार्थक शब्द, अवसर सुअवसर समानार्थक शब्द, दीर्घायु चिरायु समानार्थक शब्द, क्योंकि इन दोनों शब्दों के एक ही अर्थ निकल रहे हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर, इक्कीस नंबर, उत्पत्ति की दृष्टि से कौन सा शब्द का भेद नहीं है? उत्पत्ति की दृष्टि से शब्द के भेद, पहला दिया है तत्सम, बी दिए रखा है तद्भव, सी विकल्प में देशज और चौथा दे रखा है तद्धित। चारों में से जवाब बिल्कुल चूज करिए और बोलिए।
देखिए इसका जो चौथा ऑप्शन जिन लोगों ने अभी तक चूज किया है, जो सोच रहे हैं वो बिल्कुल सही है, क्योंकि तद्धित प्रत्यय का भेद होता है, ना कि आपके किसी उत्पत्ति के आधार पर शब्द का। उत्पत्ति के आधार पर मैंने बताया कि उत्पत्ति के आधार पर अगर शब्दों को देखें तो तत्सम शब्द यानी जो संस्कृत से HINDI भाषा में इस्तेमाल किए जाते हैं, दूसरा शब्द होता है तद्भव, और तीसरा शब्द आपका बनता है देशज, ठीक है, या देसी आप जिनको बोलते हैं। चौथा बन जाता है आपका विदेशज या आगत जिनको आप बोलते हैं, और उसके बाद पांचवा बन जाता है आपका शंकर शब्द, ठीक है, जो एक तरीके से कहीं ना कहीं मिक्सचर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपका है कि चंदर, ठीक है, किस प्रकार का शब्द है। बाईस नंबर का प्रश्न, चंदर किस प्रकार का शब्द है। अगर इसके बारे में बात करें, ऑप्शन ए दे रखा है तद्भव, बी दे रखा है अर्थतत्सम, सी दे रखा है देशज, चौथा दे रखा है विदेशज। चलिए जवाब बताइए तुरंत, जहां पर भी हैं comment करते रहिए, बोलते रहिए। इन चारों में से अगर सही विकल्प देखा जाए कि चंदर शब्द के लिए कौन सा विकल्प उपयुक्त है, तो बिल्कुल सही जिन्होंने ऑप्शन बी जवाब दे रखा है वो बिल्कुल सही है। चंदर अर्ध तत्सम है। अर्ध तत्सम वह शब्द होते हैं जो संस्कृत से आपके शुरुआत तो होते हैं, संस्कृत से लिए जाते हैं, लेकिन वो संस्कृत से प्रयोग करते करते यहां तक आते आते क्या होते हैं, उनका रूप कहीं ना कहीं टूट फूट जाता है, ठीक है, वो टूट फूट जाते हैं और ऐसे ही रूप में प्रयुक्त होने लगते हैं। ऐसे शब्दों को हम क्या बोलते हैं, अर्ध तत्सम शब्द। ये अर्ध तत्सम अभी पूछा गया है पिछली परीक्षा में, इसलिए मैंने इस प्रश्न को आपसे में शामिल किया है। तो ये एक तरीके से देखा जाए तो चंद्र का जो है कहीं ना कहीं रूप ही है। चंद्र का रूप हम क्या बोल देते हैं, चंद्र बोल देते हैं। तेईस नंबर प्रश्न रचना से संबंधित फिर से एक बार सवाल आपके सामने है, राम की शक्ति पूजा के रचनाकार कौन है? बिल्कुल बताइए। ऑप्शन ए दे रखा है निराला, बी दे रखा है महादेवी, सी दे रखा है नागार्जुन, डी दे रखा है केदारनाथ। इन चार, चारों में अगर विकल्प में देखें तो जिन्होंने चूज किया है कौन सा विकल्प, वो बिल्कुल सही होने वाले हैं ऑप्शन ए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। निराला जी का पूरा नाम है, इन्होंने राम की शक्ति पूजा है इसकी रचना की है। अन्य विकल्प आपके इस रचना कविता से मतलब कृति से संबंधित नहीं है। चौबीस नंबर प्रश्न पत्र लेखन। पत्र लेखन से संबंधित मैंने बताया कि इन साठ प्रश्नों में आपको तीन से पांच प्रश्न मिलने वाले हैं। जिन लोगों ने अभी तक पत्र लेखन के बारे में सही कोई डिटेल नहीं पढ़ी है, आप जो है पत्र लेखन की मेरी वीडियो पड़ी है उसको देख लीजिए, चालीस मिनट की लगभग वीडियो है, पूरी की पूरी पत्र लेखन से संबंधित आने वाले प्रश्नों की आपकी समस्या दूर हो जाएगी। ठीक है, तो पत्र लेखन वीडियो पढ़ी है, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं कि वहां पर इनसे बनने कितने हैं। और साथ ही साथ एक अच्छी पीडीएफ फेसबुक ग्रुप पर भी शेयर की गई, उसकी लिंक इसमें भी लग, लगा दी जाएगी, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए चौबीस नंबर का प्रश्न है कि विद्युत आपूर्ति में बार बार आने वाली बाधा को दूर करने के लिए किस प्रकार का पत्र लिखा जाएगा। ऑप्शन ए प्रार्थना पत्र, बी दे रखा है निजी पत्र, सी दे रखा शासकीय और डी दे रखा है शिकायती पत्र। चलिए बताइए, जवाब बताइए जल्दी।
बिल्कुल सही, जिन लोगों ने जवाब चूज किया है आपका डी, ऑप्शन डी शिकायती पत्र, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि विद्युत आपूर्ति में अगर बाधा आ रही है तो आप शिकायत लेकर ही किसी के पास जाएंगे। ऐसा तो है नहीं कि आप प्रार्थना पत्र लेकर जाएंगे कि महोदय कृपया हमारे मोहल्ले में बिजली नहीं आ रही है तो बिजली की समस्या को जो है आप दूर कराएं। आप शिकायत पत्र लेकर वहां पर जाएंगे कि हमारे मोहल्ले में जो समस्या चल रही है उसका निदान किया जाए। अगला बढ़ते हैं, पच्चीस नंबर का प्रश्न है, इनमें से कौन सा निबंधकार के रूप में चर्चित रहे हैं? पहला है ऑप्शन ए विद्यानिवास मिश्र, बी है मोहन राकेश, सी है शंकर से, चौथा है कमलेश्वर। इन चारों में अगर देखा जाए निबंधकार के रूप में सबसे ज्यादा फेमस रहे हैं विद्यानिवास मिश्र, ठीक है, तो ये सही है ऑप्शन ए इसका। छब्बीस नंबर में कह रहा है कि कविशर में कौन सी संधि है, कविशर में कौन सी संधि है, अगर इसके बारे में बात किया जाए छब्बीस नंबर प्रश्न आप देखिए, कविशर में कौन सी संधि है? ऑप्शन ए देखते चलिए, ऑप्शन में दे रखा है आपका दीर्घ संधि, बी दे रखा है गुण संधि, सी दे रखा है व्यंजन संधि, डी रखा दे रखा है अयादि संधि। चलिए बताइए, बिल्कुल सही, तुरंत बताइए। जो लोग देख रहे हैं लेक्चर हमारे साथ जुड़े हैं वो तुरंत comment करते रहें, बोलते रहें कुछ भी। जिन्होंने ऑप्शन ए चूज किया है दीर्घ संधि, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि कविशर का जब आप संधि विच्छेद करने जाएंगे तो कविशर का संधि विच्छेद होता है कवि धन ईश्वर, ठीक है, कवि धन ईश्वर। यहां पर प्रथम जो आपका शब्द लिखा है इसका अंतिम वर्ण ई है, ठीक है। दूसरा जो शब्द लिखा है इसका प्रथम वर्ण बड़ी ई है, ई और बड़ी ई का मेल होगा तो बड़ी ई की मात्रा आएगी, तो कवि धन ईश्वर बन जाएगा आपका कविशर। तो एक विकल्प जिन्होंने चूज किया है बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं सत्ताईस नंबर पर, संसार में कौन सी संधि होगी? संसार में जो संधि है आपकी, ठीक है, ऑप्शन ए दे रखा है दीर्घ, बी दे रखा है गुण, सी दे रखा है व्यंजन, डी दे रखा है विसर्ग। इन चारों में से चूज करिए कौन सा विकल्प आपका सही है। तो संसार में, हाँ बिल्कुल सही है, जिन्होंने जवाब जो दे रखे हैं, जो सोच रहे हैं कि ऑप्शन सी आपका सही है, व्यंजन संधि बिल्कुल सही है, क्योंकि संसार की अगर हम संधि विच्छेद करें तो संधि विच्छेद में समधन सार बनेगा, ठीक है, समधन सार बराबर संसार होता है। यहां मां का मेल, यहां हलन लगाए यानी इसके बाद कोई भी आपका स्वर वर्ण नहीं है, तो मां का मेल सा से हो रहा है, इसलिए इसमें व्यंजन संधि है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपका दिया हुआ है, चलिए ऑप्शन नंबर इकतीस पर प्रश्न संख्या इकतीस पर बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा शब्द आपका विशेषण नहीं है? बहुत ध्यान से पढ़िएगा। विकल्प ए दे रखा है दिग्भ्रम, बी दे रखा है दिग्भ्रमित, सी दे रखा है आपका दिग्भ्रांत और डी दे रखा है उद्भ्रांति। इन चारों में से आपको चूज करना है कि कौन सा आपका ऐसा शब्द है जो विशेषण शब्द आपका नहीं है। चलिए बताइए, जहां पर भी आप हैं बैठे हैं वहां पर तुरंत आप बोलते रहें कि इनमें से कौन सा आपका विशेषण शब्द नहीं है। बताइए। इकतीस नंबर प्रश्न है आपका, इकतीस नंबर प्रश्न है।
देखिए इसमें जो आपका ऑप्शन ए दे रखा है जिन्होंने चूज किया है वो बिल्कुल सही है। दिग्भ्रम अपने आप में शब्द विशेषण है, अन्य जो आपके दिए गए हैं ये विशेषण नहीं है, कहीं ना कहीं संज्ञा की ओर इशारा कर रहे हैं। अगले प्रश्न की ओर अगर हम बढ़ते हैं, बत्तीस नंबर प्रश्न है, अर्धशासकीय पत्र किस प्रकृति के होते हैं? अर्धशासकीय पत्र पत्र में देखें, फिर से एक पत्र से संबंधित सवाल आ गया। ठीक है, मैं बार बार कह रहा हूं कि पत्र लेखन की वीडियो और पीडीएफ दोनों देख लीजिए, इससे संबंधित जितने प्रश्न हैं वो कहीं भी आपके गलत नहीं होने जा रहे हैं। बत्तीस नंबर प्रश्न में विकल्प देखें, पहला है सार्वजनिक, बी दे रखा है गोपनीय, सी दे रखा है ए और बी दोनों, डी दे रखा है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, चारों में से चूज करिए कौन सा ऑप्शन आपका सही है, कौन सा उत्तर आपका एकदम बिल्कुल सही है। तो बिल्कुल सही, जिन्होंने अर्धशासकीय पत्रों किस प्रकृति के होते हैं और ऑप्शन बी चुन लिया है गोपनीय, बिल्कुल सही है, क्योंकि जो अर्धशासकीय पत्र जिस अधिकारी को भेजे जाते हैं वो अधिकारी ही केवल उस पत्र को रिसीव करता है। मतलब रिसीव तो कोई भी करेगा क्योंकि ऑफिस में भेजा जाएगा, लेकिन उस अधिकारी को केवल अथॉरिटी होती है उस पत्र को खोलने की। ठीक है, वही अधिकारी केवल उस पत्र को खोलेगा, अन्य कोई भी उस पत्र को खोलता नहीं है। तैंतीस नंबर प्रश्न आपके सामने है, पत्थर का पर्याय पर्यायवाची शब्द नहीं है। ठीक है, पत्थर का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन देख लेते हैं, ए दे रखा है पाहन, बी दे रखा है उपल, सी दे रखा है पाषाण, डी दे रखा है उरग। ठीक है, इन चारों में से चूज करिए। चलिए जवाब बताइए इनमें से कौन सा है। बिल्कुल सही, जिन्होंने ऑप्शन डी चुना है, विकल्प डी चुना है, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि पत्थर का पर्यायवाची शब्द आपका उरग नहीं होता है। उरग शब्द किसका पर्यायवाची है? चलिए बताइए, उरग शब्द किसका? सांप का पर्यायवाची होता है उरग। ठीक है, उरग शब्द सांप का पर्यायवाची होता है, बाकी तीनों आपके पत्थर के हैं। इसका एक एक तरीके से पर्यायवाची तत्सम शब्द अगर देखें, बार बार पूछा जाता है, तो पत्थर का तत्सम आपका प्रस्तर होता है, इसको ध्यान रखिएगा, पूछा गया है। चौंतीस नंबर प्रश्न में बढ़ते हैं, कौन सा शब्द अहि का पर्यायवाची नहीं है? अब देखिए सबसे पहले ही शब्द अच्छा डाल दिया आपके लिए। ठीक है, अब जहां पर ऐसे शब्द आ जाते हैं वो क्वेश्चन आपका टफ होने लगता है। कौन सा शब्द अहि का पर्यायवाची नहीं है? ऑप्शन देखते हैं, ए उरग है, बी सरीसृप है, सी पवनास दिया है, डी सिंदूर दिया है। ठीक है, चलिए बताइए इनमें से कौन सा जवाब सही है। बोलते रहिए जहां पर भी हैं आप, अपने आप को शांत मत रखिए, क्योंकि अगर आप शांत रख लिए तो कहीं ना कहीं फिर आप उस चीज से दूर होने लगते हैं। चलिए, जिन्होंने बिल्कुल सही ऑप्शन डी चुना है वो एकदम सही है, क्योंकि जो चौथी आपका सिंदूर होता है, सिंदूर हाथी का एक तरीके से क्या होता है, पर्याय शब्द होता है, हाथी का पर्यायवाची होता है। तो ऑप्शन डी जिन्होंने चूज कर रखा है वो बिल्कुल सही है। पैंतीस नंबर प्रश्न में दे रखा है बेदम शब्द का विलोम क्या होगा। पैंतीस नंबर प्रश्न, ऑप्शन देखते हैं, ए दमदार, बी दे रखा है दम, सी दे रखा है शक्तिशाली, डी दे रखा है रौबदार। इन चारों में से आपको चूज करना है कि बेदम शब्द का विलोम क्या होगा। तो ऑप्शन आप जल्दी चूज करें, उत्तर का विकल्प क्या होगा इसके लिए। तो बिल्कुल सही, जिन्होंने बेदम के लिए कौन सा शब्द चुना है, कौन सा ऑप्शन सही है, बेदम के लिए जिन्होंने चुन लिया है आपका ऑप्शन नंबर ए, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि बेदम का विलोम होता है दमदार। ठीक है, बेदम का विलोम दमदार होता है, बाकी आपके उपयुक्त शब्द नहीं है विलोम के लिए। छत्तीस नंबर प्रश्न, कौन सा शब्द शुद्ध है? बहुत ध्यान दीजिएगा शुद्ध और अशुद्ध शब्दों में, ठीक है, क्योंकि भाई इनमें मार्क्स मिलना बहुत आसानी सी चीज है, और आप शुद्ध की जगह अशुद्ध सुन लिए, या लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध नहीं है, अंत में जोड़ दिया और पता चला आप बहुत तेजी में है, नहीं नहीं पढ़े और फिर भी गलत करके चले आए। ऑप्शन ए है अभ्यस्त, बी दे रखा है अभियस्त, सी दे रखा है अभ्यस्त और डी दे रखा है अभयस्त। तो इनमें से कौन सी वर्तनी अभ्यस्त की शुद्ध है? तो विकल्प सी जो आप लोग चूज कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, विकल्प सी आपका एकदम करेक्ट है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, सैंतीस नंबर है, वधू का बहुवचन रूप क्या होगा? ठीक है, वधू का बहुवचन रूप, पहला ऑप्शन दे रखा है वधुएं, we they रखा है आपका वधुओं, सी दे रखा है वधुएं और डी दे रखा है वधुएं। तो बिल्कुल सही, जिन्होंने ऑप्शन सी चूज किया है वो एकदम बिल्कुल सही है, क्योंकि वधु का विलोम नहीं, यहां पर ए, यहां पर ए की मात्रा है, ये नहीं, यहां पर ये जो मात्रा है, ठीक है, ये बिल्कुल सही है। तो वधु का विलोम आपका वधुएं होगा, जो ऑप्शन डी में बिल्कुल उपयुक्त लिखा हुआ है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। राम सीता से सुंदर है, बहुत बढ़िया प्रश्न है। बताइए वाक्य में कौन सा कारक है? कारक से संबंधित सवाल होते हैं, मैं बार बार बोल रहा हूं, व्याकरणिक कोटियां, व्याकरणिक कोटियां आपको जरूर पढ़ के जाना है, क्योंकि व्याकरणिक कोटियों से आप ये मान के चलो कि कम से कम सात से आठ प्रश्न आपको मिलने वाले हैं, और ऊपर हो जाए तो बड़ी बात नहीं है। ठीक है, ऑप्शन ए दे रखा है करण कारक, यहां पर होना चाहिए करण कारक, बी दे रखा है अपादान कारक, सी दे रखा है संप्रदान, डी दे रखा है संबंध कारक। चारों में से चूज करिए, बिल्कुल सही। जिन जिन्होंने परिभाषा अच्छे से पढ़ रखी है वही इस विकल्प का जवाब दे सकते हैं। आजकल ऐसे ही प्रश्न नए नए U P triple S C form करके आपसे पूछ रहा है। ठीक है, बताइए कि राम सीता से सुंदर है, यहां पर तुलना की जा रही है, और जहां पर दोस्तों तुलना होती है वहां पर कौन सा कारक होता है? अपादान। जिन्होंने विकल्प बी चुना है वो बिल्कुल एकदम सही है, क्योंकि इस प्रश्न में आपका विकल्प भी सही है, राम सीता से सुंदर है, इसमें अपादान कारक है। उनतालीस नंबर प्रश्न में बढ़ते हैं, रचनाकार में कौन सा समास है? ठीक है, समास से संबंधित प्रश्न। आप शब्द देखिए, जब वर्णों का मेल पढ़ते हैं तो वर्णों का मेल संधि होता है, लेकिन शब्दों का मेल एक तरीके से समास होता है, समास से भी शब्दों की रचना होती है। ए ऑप्शन दे रखा है तत्पुरुष, बी दे रखा है बहुव्रीहि, सी दे रखा है कर्मधारय, ठीक है, और डी दे रखा है अव्ययी भाव। चारों में से कौन सा विकल्प आपका सही होगा? रचनाकार। रचनाकार यानी इसका अर्थ होता है क्या? रचना करने वाला। और जिन्होंने यहां पर समास के रूप में चूज किया ऑप्शन ए तत्पुरुष समास, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि रचनाकार में समास आपका तत्पुरुष है। चालीस नंबर प्रश्न संधि विच्छेद से संबंधित है। उच्च शिष्ट, ठीक है, उच्चशिष्ट का शुद्ध संधि विच्छेद, बहुत ये अपने आप में टफ है। व्यंजन शब्द क्या जब आप तेरहवीं बारहवीं या तेरहवीं नंबर की आप पढ़ने जाओगे क्या, इसके नियम वहां पर आपको मिलेगा। ठीक है, चलिए सबसे पहले इसके हम विकल्प देख लेते हैं, फिर मैं आगे डिस्कशन करके आपको बता रहा हूं। उतधनशिष्ट, दूसरा है उद्धनशिष्ट, सी दे रखा है उद्धनशिष्ट और चौथा दे रखा है आपका उधनशिष्ट। ठीक है, इनमें से बताइए कौन सा विकल्प आपका सही होगा, कौन सा विकल्प सही होगा इनमें से बताइए आप फट से। ठीक है, बिल्कुल सही, जिन्होंने ऑप्शन आपका बी चूज कर लिया है, ठीक है, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी जो भी है दोनों एक जैसे हैं। ठीक है, बी या सी में से जो भी लोग चूज कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, लेकिन यहां पर जो है साधारण सा होना चाहिए। तो बी जिन्होंने चूज किया है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि उत्धनशिष्ट जब आप चूज करते हैं तो इन दोनों का जो संधि होती है ये उत्शिष्ट बनती है, क्योंकि जहां पर ता का मेल आपके तालव्य से हो, जहां पर ता का मेल तालव्य से हो, वहां पर ता की जगह पर आधा चा, ठीक है, ता की जगह पर आधा चा और सा की जगह पर छा हो जाता है। यह व्यंजन संधि का एक नियम है कि जहां पर ता का मेल शा से हो, शा कैसा, तालव्य शा, ठीक है, वहां पर ता के जगह पर चा और सा के जगह पर, तालव्य शा के जगह पर छा हो जाता है। यह एक व्यंजन संधि का नियम है। आगे बढ़ते हैं अगले इकतालीस नंबर प्रश्न, वाक्यों का वर्गीकरण मुख्यतः कितने प्रकार से होता है? ऑप्शन ए दे रखा है दो, सी बी दे रखा तीन, सी दे रखा आठ, डी दे रखा है छह। इन चारों में से आप विकल्प चुनिए, कौन सा विकल्प इस प्रश्न का सही जवाब दे रहा है। इकतालीस नंबर प्रश्न, इकतालीस नंबर का प्रश्न जल्दी भी इसका बताएं। मैंने अभी ऊपर डिस्कस किया था, बिल्कुल सही, जिन्होंने ऑप्शन ए चूज किया है, वाक्यों का वर्गीकरण दो प्रकार से होता है। अगर उन दोनों प्रकारों में देखो तो पहला आपका होता है, एक तो वाक्य बनते हैं अर्थ के आधार पर, ठीक है, जिनके बारे में मैंने बताया आपको कि समान एक तरीके से कौन से आज्ञा सूचक, विस्मयवाचक, ठीक है, प्रश्नवाचक, ये जो बनते हैं ये सब अर्थ के आधार पर बनने वाले हैं। दूसरा आपका होता है रचना के आधार पर। रचना के आधार पर तीन प्रकार के वाक्य बनते हैं और UPSSSC के आपके सिलेबस में भी यही है। रचना के आधार पर आपके बनते हैं सरल, संयुक्त और मिश्र। ठीक है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य, ये तीन बनते हैं। तो इनसे पहचानने को सवाल हंड्रेड परसेंट आएगा। ठीक है, इसको बहुत ढंग से पढ़िएगा मिश्र वाक्य। आगे बढ़ते हैं, एक बयालीस नंबर प्रश्न है। बयालीस नंबर का प्रश्न आपसे बोल रहा है कि किसी वर्ण में हलंत का प्रयोग किस लिए किया जाता है। ऑप्शन पढ़िए आप, बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। हा की ध्वनि के लिए, बी दे रहा है नाक से उच्चारण के लिए, सी दे रखा है वर्ण को बिना व्यंजन के प्रयोग करने के लिए, डी दे रखा है वर्ण को बिना स्वर के प्रयोग करने के लिए। हलंत का प्रयोग किस लिए करते हैं? हलंत का प्रयोग इसलिए करते हैं कि अगर वाक्य में हमें बिना स्वर के उस वाक्य को बोलना है, दर्शाना है, तो वो हलंत वहां लगना चाहिए। अगर मैं व्यंजनों की बात करूं और जहां पर व्यंजन मान लीजिए ये मैंने लिख दिया, का लिख दिया, खा लिख दिया, गा लिख दिया, घा लिख दिया, ठीक है। अब ये मैं आपसे पूछूं क्या ये व्यंजन अपने आप में शुद्ध लिखे हैं?
तो आपका जवाब बहुत लोगों का हो सकता है हाँ, नहीं, ये व्यंजन गलत लिखे हुए है। ठीक है, यहां पर जो ये व्यंजन शब्दों का इस्तेमाल हुआ है ये गलत है, क्योंकि इन सभी के नीचे जब आप हलंत लगा देंगे तो ये व्यंजन का शुद्ध रूप होता है। ठीक है, इनमें स्वर का उच्चारण नहीं होने चाहिए। व्यंजन का शुद्ध रूप होता है कि जहां पर हलंत लगे हो, तो स्वर का उच्चारण जहां पर हमें नहीं करना है उनके लिए ही हम किसका इस्तेमाल करते हैं, हलंत का प्रयोग करते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इलायची बांटना का अर्थ है, मुहावरे, लोकोक्तियां, बिल्कुल पूछा जाएगा। ऑप्शन ए है धोखा देना, बी दे रखा है दावत देना, सी दे रखा है प्रभावित करना, डी दे रखा है अपर्याप्त वस्तु होना। चलिए जवाब बताइए, बिल्कुल तुरंत एकदम सही जवाब दीजिए, या जो आ रहा है वो बोलते रहिए। जिन्होंने जवाब चूज कर लिया है ऑप्शन बी, वो बिल्कुल सही है। इलायची बांटना का अर्थ होता है दावत देना। कहते नहीं कहा भैया इलायची बांटते फिर रहे हो। चौवालीस नंबर है, निम्न में से कौन सा वर्ण है जिससे शब्द नहीं बनते? बहुत बढ़िया प्रश्न है। निम्न में से कौन सा वर्ण है जिससे शब्द नहीं बनते? ऑप्शन ए दे रखा है डा, बी दे रखा है ढा, सी दे रखा है अड़ा और डी दे रखा है ड़ा। इन चारों में से आप चूज करो जिनसे वर्ण नहीं बनते। यहां पर आपको अच्छा दिमाग लगाना होगा। ठीक है, इन चारों विकल्पों में से कौन सा है जिनसे हम कोई वर्ण नहीं बना सकते हैं, तुरंत बताइए। बहुत सही, जिन्होंने जवाब डी चुना है इससे वर्ण नहीं बन सकते हैं। लेकिन अब कुछ लोगों के दिमाग में ये चीज घूम रही होगी कि सी ऑप्शन में जो अड़ा लिखा है, अड़ा लिखा है, इससे भी तो कोई शब्द नहीं बनते। नहीं, इससे शब्द बनाए जा सकते हैं। संस्कृत में आपके इस्तेमाल होते हैं, तत्सम में बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनका प्रयोग होता है, लेकिन आप कहीं भी HINDI वर्णमाला में अड़ा से शब्द नहीं बना सकते हैं। ठीक है, तो इसका विकल्प आपका डी सही होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पैंतालीस नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन अर्धस्वर है? बहुत बढ़िया प्रश्न यह भी है आपका, अर्धस्वर कौन से हैं? ठीक है, ऑप्शन देख लेते हैं। ए ओ, बी दे रखा है या वा, सी दे रखा आ और उ, डी दे रखा है कोई नहीं इनमें से। चलिए बताइए कौन सा अर्धस्वर है? स्वर के बारे में तो हम पढ़ते हैं, हर एक चीजें पढ़ लेते हैं, दीर्घ, प्लुत, संयुक्त सब कुछ पढ़ लेते हैं, लेकिन अर्धस्वर इन चीजों पर बहुत कम ध्यान दे रख देते हैं। देखिए वर्णमाला से मैं साठ प्रश्नों में बता रहा हूं, साठ प्रश्नों में वर्णमाला की अगर मैं आपसे सिर्फ बात करूं तो वर्णमाला से कहीं ना कहीं आप ये समझ जाओ कि मिनिमम आपसे पांच तो मिनिमम आएंगे और पांच से ऊपर हो सकते हैं, आप ये मान लो कि छह सात भी हो सकते हैं वर्णमाला से संबंधित प्रश्न। ठीक है, साठ प्रश्नों में तो HINDI वर्णमाला बहुत जरूरी है। PDF ग्रुप पर शेयर की गई है, फेसबुक ग्रुप से जुड़कर या टेलीग्राम चैनल से जुड़कर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। पैंतालीस नंबर देखिए, इनमें से कौन सा अर्धस्वर नहीं है? तो जिन्होंने ऑप्शन बी चुना है वो बिल्कुल सही है। ठीक है, या और बा ये दोनों अर्धस्वर कहलाते हैं। या और बा को वा को अर्धस्वर कहा जाता है। अर्धस्वर एक तरीके से वह होते हैं कि जिनमें आप एक मतलब स्वरों के बीच हों ना तो स्वरों वाला पूरा का पूरा गुण हो, मतलब कहीं ना कहीं जैसे जो आपके स्वर होते हैं ये इनमें खासकर जैसे स्पर्शी भी आते हैं, बहुत तरीके के आते हैं, तो स्वरों में हम कोई ना कोई मुख्य अंगों का प्रयोग करते हैं, तो या और वा में इसीलिए इनको अंतास्थ बोला जाता है, ठीक है, क्योंकि इनमें जीभ, तालु इन सभी का कहीं ना कहीं प्रयोग हो के फिर इन दोनों का उच्चारण होता है। अंतास्थ जो आपके चार वर्ण होते हैं या वा रा ला, ठीक है, तो उनमें इन व्यंजनों को इसीलिए अंतास्थ रखा जाता है क्योंकि आपके जितने आपके मुख्य अंग हैं उन सभी का मिक्सचर होके, ठीक है, उन सभी की सम्मिलित सहायता के दौरान इन वर्णों का उच्चारण होता है। आगे बढ़ते हैं, मूल स्पर्शी व्यंजन की संख्या कितनी है, बहुत आराम से पढ़िएगा। ए है पच्चीस, बी है उनतालीस, सी है आपका बीस और डी दे रखा है सोलह। जवाब दीजिए इस प्रश्न का, मूल स्पर्शी व्यंजनों की संख्या कितनी है HINDI वर्णमाला में? ठीक है, यहीं पर देखते हैं कि कितने लोग सही होने वाले हैं। प्रश्न बहुत अच्छा है। जिन्होंने ऑप्शन ए चूज किया है वो बिल्कुल गलत है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है। मूल स्पर्शी व्यंजन, यहां स्पर्शी नहीं पूछा है, मूल स्पर्शी व्यंजनों की संख्या सोलह है। ठीक है, इनमें अब आप पूछेंगे कि सोलह में कौन कौन से आते हैं, आप पच्चीस पढ़ते हैं, पच्चीस बिल्कुल सही है, पच्चीस स्पर्शी व्यंजन है, लेकिन मैंने आपसे प्रश्न पूछा है मूल स्पर्शी व्यंजन कितने हैं, तो मूल स्पर्शी व्यंजनों की संख्या सिर्फ सोलह है। अब स्पर्शी व्यंजन जो आपके पांच गुणे पांच की मैट्रिक्स होती है उनमें से आप पा वर्ग पूरा निकाल दीजिए, ठीक है, तो पाफा बाफा मां इसमें शामिल हो गया मां, और नासिक की जो हर वर्ग का पांचवा है तो पांच में से एक ये शामिल हो गया, यानी पांच इसके और चार नासिक वाले, नौ वर्ण आप निकाल दीजिए तो बाकी जो सोलह बनते हैं ये मूल स्पर्शी व्यंजन कहलाते हैं। बिल्कुल दिमाग में रख लीजिएगा, मूल स्पर्शी व्यंजन में पांच पा वर्ग के और चार जो आपके बाकी बचे नासिक के होते हैं, यानी पांच धन चार यानी नौ वर्णों को शामिल नहीं किया जाता है। ये वर्ण आपके क्या होते हैं, मूल स्पर्शी व्यंजन कहलाते हैं। सैंतालीस नंबर प्रश्न दे रखा है, शब्द के आधार पर भूख शब्द कौन सा शब्द का भेद है? ठीक है, ऑप्शन ए दे रखा है गुणवाचक विशेषण, बी दे रखा जातिवाचक संज्ञा, सी दे रखा है भाववाचक संज्ञा और डी दे रखा है आपसे समूहवाचक विशेषण। बताइए, तुरंत बताइए, जहां पर भी बैठे हैं comment करते रहें, बोलते रहें, कुछ भी करते रहें, लेकिन लगातार आप अपने आप को एक्टिव रखें, अपने आप को कहीं ना कहीं मनोबल बढ़ा के रखें। शब्द के आधार पर भूख शब्द कौन सा शब्द है? तो इन चारों विकल्प में से सैंतालीस के जिन्होंने ऑप्शन सी चुन लिया है भाववाचक संज्ञा, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि आपको यह ध्यान रखना है कि भूखा शब्द आपका विशेषण होता है, भूख नहीं। ठीक है, भूख जो शब्द है यह भाववाचक संज्ञा है और भूखा शब्द आपका क्या है, भूखा शब्द आपका विशेषण है। तो इन दोनों में डिफरेंस आप रखिएगा। ठीक है, भूख आपकी भाववाचक संज्ञा है और भूखा शब्द आपका विशेषण है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अड़तालीस नंबर प्रश्न आपसे दे रखा है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, वाक्य में रेखांकित शब्द आजादी जो यहां पर शब्द है रेखांकित, इसके बारे में बताना है कि ये कैसा शब्द है। ठीक है, किस शब्द भेद का उदाहरण है। ऑप्शन ए दे रखा है गुणवाचक विशेषण, बी दे रखा है जातिवाचक संज्ञा, सी दे रखा है भाववाचक संज्ञा, डी दे रखा है समूहवाचक विशेषण। इन चारों में से आपको चूज करना है कौन सा जवाब आपका सही होने जा रहा है।
बताइए अड़तालीस नंबर का आंसर, जिन्होंने बिल्कुल सही ऑप्शन सी चूज कर लिया है यानी भाववाचक संज्ञा, वो एकदम सही है, क्योंकि आजाद शब्द आपका विशेषण होता है, आजादी शब्द भाववाचक संज्ञा है। आजाद शब्द आपका क्या है? विशेषण है, लेकिन आजादी शब्द जो आपका है, आजादी शब्द आपकी भाववाचक संज्ञा होती है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उनचास नंबर का जो आपके सामने प्रश्न आने वाला है, बहुत अच्छा प्रश्न है। निर्धन में कौन सा समास है? बहुत धीमे से पढ़िएगा क्योंकि मैंने जिन क्वेश्चंस को रखा है वो अपने आप में कहीं ना कहीं अच्छे प्रश्न है, यानी आपको गलत होने के मौके बहुत देंगे। ऑप्शन ए में है बहुव्रीहि, बी में है तत्पुरुष, सी में अव्ययी भाव, डी में है अपादान तत्पुरुष। बताइए, चलिए बताइए, तुरंत बताइए इसमें कौन सा है? निर्धन। निर्धन का मतलब क्या होता है? गरीब, ठीक है, जिसके पास कुछ ना हो, ठीक है, उसी को तो निर्धन कहते हैं। अब गरीब एक विशेष वर्ग हो गया, दिमाग कहां चला गया आपका, अलग चला गया भाई, वो निर्धन यानी गरीब है। तो यहां पर बहुव्रीहि समास होगा। ऐसे समास, ऐसे समस्त पद जो दोनों पदों की मानता प्रधानता नहीं देते हुए किसी तीसरे पद की ओर इशारा करें, वो बहुव्रीहि होते हैं। तो यहां पर निर्धन में समास बहुव्रीहि है। पचास नंबर प्रश्न, हम लोग जो है हाफ सेंचुरी पर आ चुके हैं। निम्नलिखित में सही शब्द कौन सा है? ठीक है, आषाढ़ शब्द जो है, ठीक है, एक जो आपका महीना होता है जुलाई वाला, तो HINDI जब आप महीनों को पढ़ते हैं तो उन्हीं में से एक चूज किया है कि आषाढ़ शब्द की सही वर्तनी कौन सही है, चूज करिए। ऑप्शन ए में दे रखा है जहां पर आपका कहीं ना कहीं मूर्धन्य सा का प्रयोग है, बी में आपका ठीक है सामान्य सा है, या जिसको आप बोलते हैं क्या सरौता वाला सा, पंडित जी जो पढ़ाते थे। सी में है आपका तालाबी सा है और डी में फिर से वही चूज किया है, ठीक है, आषाढ़ लिख दिया है। तो चलिए बताइए इनमें से कौन सा विकल्प सही है। बिल्कुल सही, जिन्होंने ऑप्शन ए चूज किया है वो एकदम सही है, क्योंकि आषाढ़ शब्द में हम कहीं ना कहीं मूर्धन्य सा का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, और षटकोण वाला सा हम आज तक पढ़े हैं इसको। चलिए इक्यावन नंबर प्रश्न, बहुत बढ़िया प्रश्न है ये भी। इक्यावन नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है निम्न में अशुद्ध शब्द कौन सा है, चूज करिए भाई। विकास, प्रशंसा, दुष्कर, शुश्रूषा, इन चारों में से चूज करिए, क्योंकि इसी पर आधारित एक प्रश्न पिछली परीक्षा में अभी दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है, इसलिए मैंने इस प्रश्न को फ्रेम किया है। बताइए कौन सा शब्द इसमें से अशुद्ध है। चलिए, जिन्होंने बिल्कुल सही ऑप्शन डी चुना है शुश्रूषा, यहां पर शुश्रूषा जो शब्द लिखा है यह शब्द गलत लिखा है। शुश्रूषा शब्द की अगर मैं शुद्ध वर्तनी की बात करूं तो इसमें तालव्य आता है सबसे पहले, और फिर आपका आता है संयुक्त वाला शा, ये होती है शुद्ध वर्तनी शुश्रूषा, ठीक है। सुपर्णखा भी ध्यान रखिएगा क्योंकि सुपर्णखा भी पूछा जा चुका है इस वर्तनी से संबंधित। अगला है बावन नंबर, पावरोटी शब्द कैसा शब्द है, यानी शब्द के प्रकार में जाना है। पहला है देशज, बी दे रखा है तत्सम, सी दे रखा तद्भव, डी दे रखा है शंकर। पाव रोटी बताइए कौन सा शब्द है। पाव रोटी आपका जो है पाव रोटी, ये संकर शब्द है, यानी दो आपके अलग अलग भाषाओं के शब्दों से मिलकर बना हुआ शब्द है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका तिरेपन नंबर है, तिरपन नंबर प्रश्न है, द्वित शब्द का प्रयोग निम्न में से किसमें नहीं हुआ है? बहुत अच्छे से पढ़िएगा, हर एक शब्दों के बारे में बात कर रहा हूं। अब यहां पर देखिए द्वित शब्द क्या होते हैं। द्वित शब्द वह होते हैं जहां पर दो बार समान वर्णों का रिपीटेशन हो। ठीक है, सच्चा में देखिए चा का दो बार रिपीटेशन हुआ, कुत्ता में वही चीज है, बलगा में नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो यही ऑप्शन सही हो जाएगा। वग्गा में भी दो बार गा का रिपीटेशन हुआ है। ठीक है, तो जहां पर दो बार एक साथ रिपीटेशन होता है वो शब्द आपके द्वित शब्द कहलाते हैं। चौवन नंबर प्रश्न कह रहा है कि दबदब शब्द का किसके लिए प्रयुक्त है? ठीक है, दबदब किसके लिए प्रयुक्त शब्द है या किसके लिए प्रयुक्त विशेषण है? ठीक है, दबदब का अर्थ होता है बहुत अधिक सफेद, कहते हैं नहीं दबदब कर रही है लाइट, मतलब बहुत सफेद है। आगे बढ़ते हैं, प्राविशेषण से संबंधित आपके सामने प्रश्न आ चुका है। अगला जो प्रश्न है इससे संबंधित हम देखते हैं कि अगले प्रश्न में हमें क्या करना है। अगले प्रश्न की अगर मैं लेकर आपसे बात करूं, ठीक है, तो अगला प्रश्न जो आपका दे रखा है पचपन नंबर, प्राविशेषण का प्रयोग किस वाक्य में प्रयोग नहीं किया गया है? चलिए बताइए। विकल्प ए दिया रखा है, ध्यान रखना है प्राविशेषण हमें चूज करना है किसमें नहीं प्रयुक्त है। विकल्प ए में दे रखा है वह बहुत काला है, बी में दे रखा है वह बहुत सुंदर नाचा, सी में दे रखा है वो बहुत सुंदर रजाई लाया, डी में दे रखा है कि वह बहुत मीठा आम लाया। इन चारों में से आप अच्छे से दिमाग लगाइए कि किसमें प्राविशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है। सबसे पहले जानना यह जरूरी है प्राविशेषण की परिभाषा क्या है। चलिए आप अब जवाब comment कर ले, फिर मैं बता रहा हूं इस चीज को कि इनमें से कौन सा आपका सही है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। जिन्होंने ऑप्शन बी चूज कर रखा है वो बहुत सही है। वह बहुत सुंदर नाचा, विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्दों को प्राविशेषण कहा जाता है। ठीक है, अन्य में देखो वह बहुत काला है, काला खुद विशेषण है, बहुत आपका है ही है। ठीक है, वह बहुत सुंदर नाचा, ठीक है, उसी शब्द में इसमें जो है, क्योंकि यहां पर नाचा ऐसा कोई शब्द नहीं आ रहा है कि जिसकी विशेषता बताने के लिए विशेषण का इस्तेमाल किया गया, इसलिए ऑप्शन बी में जो है यहां पर प्राविशेषण का इस्तेमाल नहीं हुआ है। आगे बढ़ते हैं, अगला कह रहा है छप्पन नंबर प्रश्न, वाचक शब्द के द्वारा जो मुख्य अर्थ प्रकट होता है उसे क्या कहते हैं? वाचक मतलब बोलने वाला, जो व्यक्ति बोलने वाला है, श्रोता वो होता है जो सुनता है। ठीक है, वाचक मतलब बोलने वाला जो व्यक्ति है उसके द्वारा जो मुख्य अर्थ प्रकट हो रहा है उसे क्या कहते हैं? जैसे मैं वाचक हूं इस समय, आप मुझे सुन रहे हैं, मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हैं, आप श्रोता हुए, मैं वाचक हुआ। ऑप्शन ए है प्रेरणार्थ, बी हुआ मूलार्थ, सी हुआ अधि अभिधेयार्थ और डी हुआ लक्ष्यार्थ। इन चारों में से अगर आप चूज करें कौन सा विकल्प आपका एकदम सही होगा, तो बिल्कुल सही जिन्होंने चूज किया है ऑप्शन बी, ये एकदम सही है, क्योंकि जो वाचक शब्द का मुख्य अर्थ होता है यह मूलार्थ कहलाता है। ठीक है, वाचक शब्द का मुख्य अर्थ मूलार्थ कहलाता है। सत्तावन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें संज्ञा उपवाक्य है? ऑप्शन देखते हैं, विकल्प देखते हैं। पहला विकल्प जो ही स्टेशन पहुंचे गाड़ी छूट गई। बी में दे रखा है गुरुजी ने कहा कि कल मत आना। सी में दे रखा है जो जैसा करता है वैसा ही भरता है। डी में दे रखा है जब तुम जाओगे तब चलेंगे। ठीक है, इन चारों में से चूज करना है संज्ञा उपवाक्य। उपवाक्य से संबंधित मैंने ऊपर आपसे डिस्कस किया था, तो इनमें से बताइए कि भाई संज्ञा उपवाक्य आपको कहां पर दिखाई दे रहा है। हाँ चूज करिए, बिल्कुल बोलते रहिए, कुछ भी करते रहिए, लेकिन बोलना जरूर है आपको हमारे साथ। ठीक है, मेरे साथ बोलते रहो। तो बिल्कुल सही सत्तावन नंबर का जिन्होंने जवाब चूज किया है ऑप्शन बी, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि इसमें संज्ञा उपवाक्य नहीं है। गुरुजी ने कहा कि कल मत आना, वो संज्ञा उपवाक्य इसी में है। ठीक है, गुरुजी ने कहा कल मत आना। ठीक, अन्य में अगर बात करूं कि अन्य में भाई संज्ञा उपवाक्य क्यों नहीं है, देखो जहां पर कारण लिखा हो, स्थित लिखा हो, परिस्थिति का जिक्र हो, समय का जिक्र हो, स्थान का जिक्र हो, ठीक है, किसी परिस्थिति का जिक्र हो, वहां पर किसी परिणाम का जिक्र हो, वहां पर हमेशा क्या होता है, क्रिया विशेषण पद उपवाक्य होता है। इन सभी में आप देख लो, जो ही स्टेशन पहुंचे गाड़ी छूट गई। ठीक है, जो जैसा करता है वैसा ही भरता है परिणाम के बारे में। तुम जब तुम आओगे तब चलेंगे, अब एक शर्त हो गई, तो ये सब क्या होते हैं, क्रिया विशेषण के उदाहरण हो गए। आगे बढ़ते हैं, अगला अट्ठावन नंबर प्रश्न आपके सामने है कि हवन की सामग्री के लिए एक शब्द होगा, यानी अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हवन की सामग्री के लिए। विकल्प देखते हैं, ए दे रखा है छवि, बी दे रखा है हवि, सी दे रखा है कुंड, डी दे रखा है रवि। इन चारों में से कौन सा विकल्प आपके लिए उपयुक्त है, चूज करें और जवाब दें। देखिए ऑप्शन बी जो चूज है जिन्होंने किया है, जिनका दिमाग घूम रहा है, बिल्कुल सभी हैं, क्योंकि हवन की सामग्री के लिए को हवि बोलते हैं। ठीक है, उनसठ नंबर, औदारी की तरह व्यवहारी। ठीक है, प्रश्न अच्छे से पढ़िएगा, औदारी की तरह ही व्यवहार शब्द में कौन सा शब्द ठीक है इन चारों में? अगर व्यवसाय व्यवहार शब्द के लिए हमें इन चारों में से चूज करना हो तो कौन सा शब्द बिल्कुल सही होगा? ऑप्शन बी, औदारी जैसे होता है वैसे व्यवहारी सही होता है। ठीक है, व्यवहारी। आगे बढ़ते हैं, प्राप्तांक में समास कौन सा है बताइए। प्राप्तांक जो आपका शब्द है इसमें कौन सा समास होगा? अव्ययी भाव होगा कि दिग होगा कि द्वंद्व होगा कि तत्पुरुष होगा? चलो बताओ समास बताइए, जल्दी बताइए। जिन्होंने बिल्कुल सही विकल्प साठ नंबर का विकल्प आपका चूज कर लिया है तत्पुरुष, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि प्राप्तांक का अर्थ होता है यानी पाने वाला अंक। ठीक है, तो ये क्या होगा, कहीं ना कहीं तत्पुरुष समास के अंतर्गत आता है। इकसठ नंबर प्रश्न, तृष्णा में कौन सी संधि है? तृष्णा में कौन सी संधि है? संधि विच्छेद से संबंधित प्रश्न है। ऑप्शन ए दिए रखा है स्वर संधि, बी दे रखा है विसर्ग, सी दे रखा है व्यंजन संधि, डी दे रखा है गुण संधि। इन चारों से संबंधित आप कोई सही उत्तर चूज करें और तुरंत comment करें या बोलें जहां पर भी हैं। चलिए इकसठ नंबर का जिन्होंने जवाब चूज किया है सी, बिल्कुल सही है, क्योंकि तृष्णा की अगर हम संधि विच्छेद की बात करें तो तृष धन्ना ये बनती है तृष्णा। तो यहां पर देख रहे हैं कि जो आपका मूर्धन्य शाह है इसका मेल ना से हो रहा है, तो ये दोनों आपस में क्या है, एक तरीके से व्यंजन संधि है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न बासठ नंबर, निम्न में से महादेव का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? बहुत बढ़िया प्रश्न आ गया, ठीक है। महादेव का पर्यायवाची ए दे रखा हिमकर, बी दे रखा सुतांशु, सी दे रखा धूर्जटी और डी दे रखा है अंशमाली। चलिए बताइए, बिल्कुल तेजी से बताइए, बोलते रहिए। धूर्जटी महादेव का पर्यायवाची होता है, महादेव शब्द का पर्यायवाची धूर्जटी होता है। आगे बढ़िए, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तिरसठ नंबर प्रश्न है, HINDI भाषा का वह कौन सा ऐसा शब्द का रूप है जो मानक शब्द के रूप में, HINDI के रूप में स्वीकार किया गया है? चलिए बताइए भाई, चलिए बताइए, HINDI भाषा का कौन सा मानक HINDI मानक रूप HINDI के मानक रूप के रूप में स्वीकार किया गया? पूर्वी HINDI की, पहाड़ी HINDI की, खड़ी HINDI की, पश्चिमी HINDI, इन चारों में से विकल्प चूज कर। बिल्कुल सही, जो खड़ी HINDI विकल्प चूज कर रहे हैं वो अपने आप में सही है, क्योंकि खड़ी HINDI को ही HINDI के मानक रूप में हम कहीं ना कहीं मानते हैं, इसको स्वीकार किया गया है और इसी पर बहुत सारी रचनाएं भी आपको देखने को मिलती हैं HINDI के मानक रूप में खड़ी बोली को लेकर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, और प्रश्न नंबर चौसठ आपके सामने है। अनुपस्थित शब्द में कौन किस उपसर्ग का प्रयोग है? उपसर्ग से संबंधित फिर से प्रश्न आ गया। ऑप्शन ए दे रखा है अनु, बी दे रखा है अन, सी दे रखा है आ और डी दे रखा है अनु। इन चारों में से चूज करना है कौन सा विकल्प आपका सही है। अनुपस्थित, ठीक है, अनुपस्थित देखो अनधन उपस्थित होता है तभी बनता है अनुपस्थित, ठीक है, अनधन उपस्थित। अब इसमें देख लो यहां पर क्या उपसर्ग है, अन, तो कौन सा सही हो गया, बी। चौसठ नंबर का विकल्प बी सही हो गया, जिन्होंने बी चूज किया है वो बिल्कुल सही है। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तद्धितांत रूप वासुदेव में कौन सा प्रत्यय लगा है? विकल्प ए दे रखा है आपका आ, बी दे रखा है बड़ा, सी दे रखा आयन, डी दे रखा ए। इन चारों में से चूज करो, बताओ। वासुदेव में प्रत्यय, प्रत्यय यानी शब्द के जो अंत में शब्दांश लगते हैं उन्हें क्या कहते हैं, प्रत्यय। तो अंत में देखना है कि यहां पर भाई कौन सा शब्द ऐसा हमें मिल रहा है जो प्रत्यय के तौर पर है। तो बिल्कुल सही, जिन्होंने जवाब आ चूज किया है वो बिल्कुल सही है, वासुदेव में आ प्रत्यय लगा है। छियासठ नंबर प्रश्न आपके सामने है, फिर से एक बार अच्छा प्रश्न आपके सामने आ गया। जो बदला लेना चाहता है वो उसके लिए एक शब्द आप क्या प्रयोग करोगे जो बदला लेना चाहता है? विकल्प देखिए, प्रचित, प्रचुर, प्रचिकीर्षु, प्रतिद्वंदी। इन चारों में से सबसे उपयुक्त विकल्प कौन सा है, चूज करिए। बिल्कुल जहां पर है बोलते रहिए, अपने आप को आपको मेरे साथ लगातार जोड़े रखना है, क्योंकि ये आठ सौ प्रश्नों की जो श्रृंखला है, इन आठ सौ प्रश्नों में बहुत कुछ आपको मिलने वाला। अभी तो ऐसे ऐसे आपके सामने प्रश्न आएंगे जिनको आप एक बार देखेंगे तो कहीं ना कहीं दिमाग आपका उस चीज पर सोचने को मजबूर कर देगा। देखिए इसमें जिन्होंने विकल्प चूज किया है सी, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि जो बदला लेना चाहता है उस व्यक्ति के लिए हम प्रचिकीर्षु शब्द का प्रयोग करते हैं, अनेक शब्दों में एक शब्द। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सड़सठ नंबर प्रश्न आपके सामने है। सड़सठ नंबर प्रश्न कह रहा है निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है।
विकल्प देखते हैं। पहला विकल्प है बादल अभ्र, बी दे रखा है कमल इंद्रीवर, सी दे रखा है रात्रि यामिनी, डी दे रखा है अग्नि और अनिल। इन चारों में से चूज करिए कौन सा विकल्प आपका सुमेलित नहीं है। सड़सठ नंबर का बिल्कुल सही, जिन्होंने जवाब दे रखा है डी, क्योंकि अग्नि और अनिल, अनल होता तो यह सही होता, बाकी आप लोग समझते हैं कि एक दूसरे के क्या है, कहीं ना कहीं पर्यायवाची शब्दों के युग में। आगे बढ़ते हैं, अड़सठ नंबर का प्रश्न आपके सामने है। कह रहा है कल्पना का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? कल्पना का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है, इनमें से चूज करना है आपको। ऑप्शन ए देखिए, ऑप्शन ए में कह रहा है कि आपका यथार्थ, बी दे रखा है आपका कल्पना, और सी दे रखा है क्या, बी में दे रखा है वास्तविक, सी में असली और डी में दे रखा है सही। इन चारों में से चूज करिए कौन सा विपरीतार्थक शब्द है, यानी विलोम शब्द है कल्पना का। तो बिल्कुल सही जिन्होंने चूज किया है कौन सा, ए ऑप्शन, ठीक है, यथार्थ, वो बिल्कुल सही है। वास्तविक यहां के लिए, क्योंकि मैंने बताया HINDI में शब्दों का बहुत बड़ा खेल होता है, वास्तविक इसके लिए नहीं सही होगा, यथार्थ दिया है तो बिल्कुल सही आपका यथार्थ होगा। पढ़ते हैं अगले प्रश्न उनसठ की ओर। निम्न में से किसमें शुद्ध मात्रा प्रयुक्त हुई है? तो यह चीज ध्यान रखना है, किस चीज पर जाना है, शुद्ध मात्रा पर, ठीक है। ऑप्शन देखते हैं, पहला है रेणु, बी दे रखा है रेणु, सी दे रखा है रेणु, डी दे रखा है रेणु। चारों में से चूज करो, चारों में से कौन सा विकल्प आपका सही है? जिन्होंने उत्तर चूज किया सी, वो एकदम सही है, रेणु, ठीक है, रेणु नहीं रेणु होता है, ये बिल्कुल एकदम सही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, सत्तर नंबर प्रश्न, ई का उच्चारण स्थान क्या है? ठीक है, वर्णों के उच्चारण स्थान से संबंधित प्रश्न है ई, ठीक है, ई का उच्चारण स्थान ऑप्शन देखते हैं, तालव्य, कंठी, ठीक है, और सी दे रखा है दंती, डी दे रखा है ओष्ठ। इन चारों में से आपको चूज करना है कि इन चारों में से कौन सा विकल्प आपका सही है। तो जिन्होंने जवाब चूज किया है तालव्य, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि ई, ई का जो आपका एक तरीके से उच्चारण होता है वो तालु से होता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। इकहत्तर नंबर का प्रश्न है, बहुत बढ़िया प्रश्न है। अमीर खुसरो ने HINDI के लिए क्या प्रयुक्त किया? ऑप्शन ए देखिए HINDI, बी दे रखा है हिंदुस्तानी, सी दे रखा है उर्दू, डी दे रखा है भाषा। इन्होंने जब रचना की तो HINDI के बारे में कहीं ना कहीं कुछ जिक्र किया और HINDI को अमीर खुसरो ने हिंदवी के तौर पर लिखा है अपनी रचनाओं में, उन्होंने HINDI नहीं हिंदवी शब्द का इस्तेमाल किया है। ऑप्शन ए जिन्होंने बताया वो बिल्कुल सही है। बहत्तर नंबर प्रश्न है, भाषा वह साधन है, ठीक है, पूरा पढ़िए अच्छे से। कह रहा है भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों को, ठीक है, भली भांति प्रकट कर सकता है। यह कथन किसका है? भाषा वो शब्द है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों को भली भांति जो है प्रकट कर सकता है। ऑप्शन देखिए, पहला दे रखा है महादेव प्रसाद द्विवेदी, दूसरा दे रखा है रामचंद्र शुक्ल, तीसरा दे रखा है कामता प्रसाद गुरु और चौथा दे रखा है किशोरीलाल वाजपेयी। इन चारों में से चूज करिए कौन सा विकल्प आपका सही है। तो बिल्कुल सही, जिन्हों जो लोग इस बारे में सोच रहे हैं कामता प्रसाद गुरु, वो कहीं ना कहीं बिल्कुल सही है, क्योंकि कामता प्रसाद गुरु ने ही ये चीज, ये वक्तव्य बोला था कि इसके बारे में, भाषा की परिभाषा के बारे में, कि भाषा वह साधन है जिसके बारे में मनुष्य अपना क्या कर सकता है, कहीं ना कहीं अपने विचारों को दूसरों तक पहुंचा सकता है, उसी को हम क्या बोलते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है तिहत्तर नंबर का प्रश्न है, तिहत्तर नंबर का प्रश्न है। तिहत्तर नंबर प्रश्न पर अगर हम देखें तो तिहत्तर नंबर का जो ये प्रश्न है आपके सामने, इसमें कह रहा है अवधी का उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ है। बहुत बढ़िया प्रश्न ये भी आपके सामने है। विकल्प आप देखें, सौर सैनी है, सौर सैनी के बाद फिर आपका बी है पैसाची, सी दे रखा है आप, आपकी कौन सी अर्धमागधी, और डी दे रखा है शौरसैनी अपभ्रंश। इन चारों में से आपको एक सही विकल्प चूज करना है। सही विकल्प के तौर पर बिल्कुल सही जो लोग बता रहे हैं यहां पर कौन सी ऑप्शन सी, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि अवधि का उद्भव जो है, ठीक है, ये अर्धमागधी से हुआ है, अर्धमागधी अपभ्रंश से हुआ है अवधि का। तो तिहत्तर नंबर का आपका जवाब सही हो रहा है ऑप्शन सी। आगे की ओर बढ़ते हैं, चौहत्तर नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा देशज शब्द नहीं है। चौहत्तर नंबर का प्रश्न आपके सामने है, निम्न में से कौन सा शब्द देशज शब्द नहीं है। तो इसके बारे में आपको थोड़ा सा क्या करना है, सोचना है, क्योंकि देशज शब्द क्या होते हैं, जो अपने यहां कैसे इस्तेमाल होने लगे, आम बोलचाल की भाषा में प्रयुक्त होने लगते हैं, ऐसे शब्दों को हम देशज शब्द कहते हैं। ठीक है, तो इनमें से चूज करना है कि देशज शब्द कौन सा है। ऑप्शन देख ले देख लेते हैं। पहला दे रखा है ढिबरी, दूसरा दे रखा है आपका पगड़ी, तीसरा ऑप्शन दे रखा है ढोर, और चौथा ऑप्शन दे रखा है पुष्कर। चलिए बताइए इन चारों में से कौन सा शब्द आपका है जो देशज नहीं है। ठीक है, बिल्कुल जो आपका यहां पर पुष्कर शब्द दिया है ये तत्सम शब्द होता है, पुष्कर शब्द इनमें से आपका देशज शब्द नहीं है। पचहत्तर नंबर प्रश्न की ओर अगर मैं बढ़ूं तो अगला प्रश्न आपके सामने है, विनायक का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। चूज करिए। विनायक शब्द का पर्यायवाची ऑप्शन ए दे रखा है सुर, बी दे रखा है पुत्र, सी दे रखा है शत्रु, और डी दे रखा है गणेश। इन चारों में से कौन सा आपका शब्द है जो विनायक का है? तो विनायक किसके लिए प्रयुक्त होता है? भगवान गणेश के लिए प्रयुक्त होता है। ठीक है, ये उन्हीं के लिए पर्यायवाची शब्द के तौर पर आता है। दामिनी का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? छिहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने है। विकल्प देखिए, पहला है वर्षा, बी दे रखा है नीरज, सी दे रखा है बादल, डी दे रखा है विद्युत। इन चार में से सही विकल्प आप चुनिए, comment करिए, बताइए, जरूर बताइए। जहां पर है बोलते रहिए भाई, लगातार, मतलब अपने आप को आपको एक्टिव रखना है। तो दामिनी का पर्यायवाची शब्द होता है क्या? विद्युत। बिल्कुल सही जवाब है, जिन्होंने विद्युत चूज किया है वो बिल्कुल सही है। सतहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने एक बार बहुत अच्छा प्रश्न फिर से आ रहा है, त्याज्य का विलोम क्या है? त्याज्य शब्द का विलोम ऑप्शन देखते हैं, ग्राह्य, आतृप्त, सरस, अनित्य। कौन सा इसमें से विकल्प सही है? तो बिल्कुल सही, जिन्होंने जवाब चूज कर लिया है ए ग्राह्य। त्याज्य का मतलब होता है त्यागना, ना लेना भाई, ग्राह्य का मतलब होता है ग्रहण करना, मान जाना। ठीक है, तो ये हो गया। बढ़ते हैं अठहत्तर नंबर प्रश्न के सामने, दीवा का विलोम शब्द क्या है? निम्न में से दीवा का विलोम आपको चूज करना है। ऑप्शन देखिए, पहला दे रखा है रात्रि, दूसरा दे रखा है भोर, सी दे रखा है धूप, डी दे रखा है प्रकाश। इन चारों में से दीवा शब्द का विलोम क्या होगा?
तो दीवा का मतलब दिन और रात्रि इसके लिए सबसे उपयुक्त है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो गया है। जिन लोगों ने ऑप्शन ए चूज किया है वो एकदम कहीं ना कहीं करेक्ट है। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। अगला जो आपका प्रश्न दे रखा है इसमें, चलिए अगले प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। अगला जो आपका प्रश्न दे रखा है, ठीक है, यानी प्रश्न संख्या हम पहुंच गए सेवन नाइन पर भाई, ठीक है, प्रश्न संख्या सेवन नाइन पर हम पहुंच चुके हैं। और यह प्रश्न आपसे कह रहा है, थोड़ा सा इसको मैं मिनिमाइज कर रहा हूं ताकि आपको प्रश्न संपूर्ण देखने लगे। हाँ, अब दिख रहा होगा अध्ययन, ठीक है, यानी पढ़ने का जो व्यक्ति काम करता है उसके लिए किस शब्द का आप प्रयोग करेंगे। पढ़ने का जो व्यक्ति कार्य करता है उसके लिए किस शब्द का प्रयोग होगा? अध्यापक, अनलदग्ध, अग्रसोची, अध्येता, इन चारों में से उपयुक्त विकल्प कौन सा है बताओ भाई। बहुत बढ़िया प्रश्न है। इसमें से आपको बताना है कि जो अध्ययन का काम करता है उसके लिए एक शब्द क्या है, तो इनमें से राइट ऑप्शन आपका होगा अध्येता। ठीक है, जो पढ़ने का कार्य करता है वो अध्येता, और जो पढ़ाने का काम करता है वो क्या होता है? अध्यापक। ठीक है, अनलदग्ध का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो आग से पूरी तरीके से जल गया हो, जिसकी शरीर आग से जल गई हो उसको अनलदग्ध, यानी जो आग से नहाया हुआ हो। अग्रसोची का मतलब होता है जो भविष्य की सोचता हो उसको अग्रसोची कहते हैं। ठीक है, चलिए उन्यासी नंबर प्रश्न आपके सामने है। ऐसा तर्क, बहुत बढ़िया प्रश्न है, इससे संबंधित एक प्रश्न अभी उसमें आया था मंडी परिषद में, ये उसी आधार पर मैंने फ्रेम किया है। ऐसा तर्क जो देखने पर ठीक प्रतीत होता हो किंतु वैसा ना हो, ठीक है, बताइए इसके बारे में। ऐसा शब्द आपका जो देखने पर ठीक प्रतीत होता हो लेकिन वैसा ना हो। पहला ऑप्शन है तर्कसम्मत, बी दे रखा है तर्कसंगत, सी दे रखा है तार्किक और डी दे रखा है तर्काभास। इन चारों में से कौन सा सही है बताइए फट से। इन चारों में से कौन सा शब्द आपके लिए सही है? ऐसा तर्क जो देखने पर ठीक प्रतीत हो किंतु वैसा ना हो। ठीक है, अस्सी नंबर का प्रश्न है, अभी लोअर में भी ये आया था इससे संबंधित एक। ठीक है, तो बिल्कुल सही कि तर्काभास जिन्होंने चूज किया ऑप्शन डी वो बिल्कुल सही है, क्योंकि तर्काभास का अर्थ होता है कि मतलब तर्काभास का अगर आप संधि विच्छेद कर लो या तोड़ दो तो तर्क धनाभास, मतलब तर्क का आभास तो होगा लेकिन है नहीं तर्क करने उपयुक्त। ठीक है, वैसा है नहीं, आपको लगेगा यहां तर्क करना चाहिए लेकिन वो वैसा शब्द नहीं होगा, ऐसे शब्दों को तर्काभास। अन्य के बारे में अगर मैं आपसे बात कर लूं, ठीक है, जैसे जो ऑप्शन आपके अन्य दिए हैं इनमें तर्क सम्मत किसके लिए प्रयुक्त होगा, बहुत जरूरी चीज है, इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। तर्क सम्मत के बारे में अगर मैं आपसे बात करूं तो तर्क सम्मत जो होता है यानी ऐसा तर्क जो आपका मतलब एक ऐसी बात जो तर्क के द्वारा मानी जाए वो तर्क सम्मत कहलाती है। ठीक है, ऐसी चीज, ऐसी बात जो तर्क के द्वारा मानी जाए वो तर्क सम्मत। अब तर्क संगत क्या है? तर्क संगत का अर्थ होता है कि तर्क के आधार पर जिसको हम सही साबित कर दें, तर्क के आधार पर सही साबित हो वह तर्क संगत कहलाता है। अब तार्किक क्या है? जो तर्क करने के योग्य हो वह तार्किक कहलाता है। तो चारों की आप समझ गए ना। तर्क सम्मत का मतलब हुआ जो तर्क के द्वारा सही सिद्ध हो उसको तर्क सम्मत कहते हैं। तर्क संगत क्या हुआ? तर्क संगत का अर्थ हुआ तर्क के आधार पर जो सही सिद्ध हो वो तर्क संगत है। तर्क सम्मत मतलब जो तर्क के द्वारा माना जाए, सम्मत का मतलब होता है मान लेना सभी के द्वारा। तार्किक का मतलब जो तर्क करने योग्य हो। तर्काभास का मतलब जो तर्क देखने पर ठीक हो लेकिन वैसा ना हो, ठीक है, वो तर्काभास होता है। तो चारों आप अच्छे से दिमाग में रखिएगा क्योंकि इससे संबंधित प्रश्न अभी आया था लोअर में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं जो आपका इक्यासी नंबर प्रश्न है आपके सामने है। इक्यासी नंबर प्रश्न कह रहा है जहां वाक्य में कहीं पर कुछ दिया जाए या किसी के लिए कुछ किया जाए। ठीक है, बहुत बढ़िया प्रश्न है। जहां लैंग्वेज बेसिस प्रश्न आने लगते हैं, भाषा सहित शामिल होती है, वो प्रश्न अपने आप में टफ होने लगता है। जब वाक्य में किसी को कुछ दिया जाए या किसी के लिए कुछ किया जाए तो वहां पर क्या होता है? ऑप्शन दे रखा है करण कारक, बी दे रखा है संप्रदान कारक, सी दे रखा है अपादान और डी दे रखा है अधिकरण कारक। इन चारों में से आपको चूज करना है कि कौन सा कारक होगा। तो बिल्कुल सही, जिन्होंने ऑप्शन बी चूज कर लिया है संप्रदान कारक, क्योंकि जहां पर दान वगैरह या कुछ देने की भावना आती है वहां संप्रदान कारक ही मौजूद होता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पृथ्वी सूर्य से बहुत दूर है, वाक्य में कारक बताओ। बहुत बढ़िया प्रश्न है, ठीक है, अगर आप अच्छे से सोचकर इसका जवाब दीजिएगा नहीं तो आप कहीं ना कहीं गलत साबित होंगे। ठीक है, इस प्रश्न में अगर हम देखें, पहला दे रखा है विकल्प संप्रदान कारक, बी दे रखा है अपादान कारक, सी दे रखा है संबंध कारक, डी दे रखा है कर्म कारक। इन चारों में से चूज करिए कौन सा विकल्प आपके लिए सबसे उपयुक्त है। ठीक है, पृथ्वी सूर्य से से आ रहा है तो कहीं ना कहीं दिमाग में बनेगा कि हाँ भाई इससे किसके लिए यूज होता है, वो चीज आनी चाहिए, कर्ता ने कर्म को करण से। अब करण भी आ रहा है, ठीक है, हालांकि इसमें दिया नहीं है तो कौन सा चूज करना चाहिए। ठीक है, इनमें जो आपका अपादान दिया है जहां पर दूर की, ठीक है, दिमाग में क्या बनाइए, जहां अलगाव के बारे में लिखा हो, कहीं संधि विच्छेद उससे अलग होने की बात चल रही हो, वहां पर आप समझ जाना कि वहां पर अपादान कारक हमेशा मौजूद होता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका तिरासी नंबर आपके सामने है। नीचे दिए गए शब्दों में कौन शब्द पुल्लिंग नहीं है? ऑप्शन ए लेन देन, बी दे रखा कंचनजंगा, सी दे रखा सोना, डी दे रखा बनावट। अब ये शब्द अपने आप में अच्छा हो गया, ठीक है, पुल्लिंग लिंग से संबंधित मैंने बताया कि प्रश्न होंगे, ये व्याकरणिक कोटियों से संबंधित प्रश्न है। ठीक है, अब इनमें से जिन्होंने ऑप्शन डी चुना है, ठीक है, वो बिल्कुल सही है क्योंकि ये स्त्रीलिंग शब्द होता है। आगे बढ़ते हैं, चौरासी नंबर, नीचे दिए गए शब्दों में कौन सा स्त्रीलिंग नहीं है, यानी पुल्लिंग शब्द हमें ढूंढना है, यहाँ स्त्रीलिंग नहीं। अब पता चले एक ऑप्शन आपने, एक होता क्या है ना कि जल्दबाजी में ऊपर वाला हमने क्वेश्चन पढ़ा उसमें पूछ लिया है, तो हम नीचे वाले को अपने आप हमारा दिमाग मान लेता है कि इसमें भी यही पूछा होगा, यही गलत करते हैं। इसमें स्त्रीलिंग कौन सा नहीं है? ऑप्शन ए अमावस्या, बी दे रखा है रामचरितमानस, सी दे रखा है सभा, डी दे रखा है पुखराज। चलिए बताइए इन चारों में से कौन सा सही है। तो चौरासी नंबर के बारे में बात करें तो जिन्होंने विकल्प डी चुना है वो बिल्कुल सही है, इनका जवाब विकल्प डी जिन्होंने चूज किया है वो सही है। प्रश्न एक बार आपके सामने है, यह कार मेरी है रेखांकित शब्द कैसा है, इनमें से चूज करना है। ऑप्शन अगर आप देखें पुरुषवाचक, बी दे रखा निश्चयवाचक, सी दे रखा संबंधवाचक, डी दे रखा है निश्चयवाचक। चारों में से चूज करिए। यह के बारे में बताना है, यह जो शब्द है यह शब्द कैसा सर्वनाम है। सर्वनाम के बारे में जानते हैं छह प्रकार होता है, चूज करिए बताइए। बिल्कुल सही, जहां है बोलते रहो भाई, ठीक है। आप जानते हैं कौन और क्या शब्द किसके लिए इस्तेमाल होते हैं, ये कहीं ना कहीं प्रश्नवाचक संबंध जो होते हैं इसमें वो विकल्प शामिल नहीं है, तो इसलिए कोई भी विकल्प यहां पुरुषवाचक की जगह पर प्रश्नवाचक सर्वनाम होना चाहिए नहीं। यह कार मेरी है, यह के बारे में पूछ रहा है, तो इसमें कहीं ना कहीं मैं इस चीज पर पहुंच गया था, यहां पर है, ठीक है। पचासी नंबर में अगर देखें तो ये है यह कार मेरी है, ये कहीं ना कहीं विकल्प डी जिन्होंने चूज किया है निश्चयवाचक, क्योंकि यह और वह ये इसी के लिए प्रयुक्त होते हैं, किसी बात की निश्चितता करने के लिए, किसी बात को निश्चित करने के लिए यह शब्द का प्रयोग होता है सर्वनाम में, तो यह शब्द जो है निश्चयवाचक सर्वनाम का एक भेद है। आगे बढ़ते हैं, देखो तो कौन आया है, ठीक है। अगला प्रश्न है देखो तो कौन आया है, इस शब्द में हमें चूज करना है कि कौन कैसा सर्वनाम है, ठीक है। कौन के बारे में बताना है कि कौन कैसा सर्वनाम है। अगर इसके विकल्पों की बात की जाए, विकल्प ए में दे रखा निश्चयवाचक, बी में दे रखा निश्चयवाचक, सी में दे रखा है प्रश्नवाचक, डी में दे रखा है पुरुषवाचक। इन चारों में से चूज करो कौन शब्द कैसा सर्वनाम है। तो आप जानते हैं कौन शब्द प्रश्नवाचक सर्वनाम होता है, ठीक है। इन्होंने जिन्होंने ऑप्शन सी चूज किया है वो बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं, सत्तासी नंबर प्रश्न, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में, ठीक है, कितनी भाषाओं का उल्लेख है? तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में आप जानते हैं कि बाईस भाषाओं का उल्लेख है। तो ऑप्शन ए जिन्होंने चूज कर रखा है वो बिल्कुल सही है। बाईस भाषाएं किसमें प्रयुक्त की गई हैं? भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अगले विकल्प की ओर बढ़ते हैं, ब्रजभाषा बोली किसके अंतर्गत आती है? अगला प्रश्न है, ऑप्शन देखते रहिए, पूर्वी HINDI है कि भाई पश्चिमी HINDI है कि खड़ी HINDI है कि सौरसैनी है। इन चारों में से आपको बताना है कि ब्रजभाषा जो बोली होती है ये किसके अंतर्गत आती है। तो इन चारों में से जिन्होंने विकल्प कौन सा चूज किया है, पश्चिमी HINDI, वो बिल्कुल सही है, पश्चिमी HINDI के अंतर्गत, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा और जान लो कि पश्चिमी जो HINDI होती है इसके अंतर्गत पांच बोलियां आती है। पश्चिमी HINDI के अंतर्गत पांच बोलियां आती है। अब वो पांच बोलियां कौन कौन सी होती है बहुत ध्यान से देखिएगा। पहली जो आपकी बोली होती है, ठीक है, पहली बोली इसमें कहलाती है खड़ी बोली, ठीक है, पहली बो, बोली होती है खड़ी बोली। अब खड़ी बोली का अर्थ क्या हो गया, ये जो मेरठ और बिजनौर की भाषा है नहीं, ये तू चलेगा, रिक्शे वाले बोलते नहीं ये तू चलेगा, तो ये वही वाली भाषा है। दूसरी जो भाषा होती है, ठीक है, जिसको बोलते हैं बांगरू, ठीक है, बांगरू जो भाषा होती है ये भी इसी के अंतर्गत आती है, इसको जाटू या हरियाणवी बोलते हैं, ठीक है। तीसरी जो भाषा इस बोली इसके अंतर्गत आती है, इसको ब्रज बोली बोलते हैं, ठीक है। ब्रज बोली आप जानते हो कि मथुरा के आसपास के जितने क्षेत्र हैं वहां पर बोली जाती है। चौथी जो बोली इसके अंतर्गत शामिल है वो कन्नौजी होती है। चौथी बोली होती है कन्नौजी। कन्नौजी एक तरीके से अगर हम देखें, ठीक, गंगा का जो ये दोआब, मध्य दोआब होता है का क्षेत्र है, ठीक है, गंगा का मध्य दोआब का क्षेत्र, इस रीजन में ये बोली जाती है। पांचवा जो अगर मैं बात करूं तो बुंदेली इसी के अंतर्गत आती है, बुंदेली बुंदेलखंडी, ठीक, का ये एक, एक तरीके से उपभाषा है। तो पांच बोलियां किसके अंतर्गत आती है, जो है पश्चिमी HINDI के अंतर्गत आती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नवासी नंबर प्रश्न आपके सामने है, ध्यान से देखिए और जवाब दीजिए। ऑप्शन ए कह रहा है, पहले प्रश्न पढ़ते हैं, ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किसने शुरू किया? ऑप्शन ए वैदिक आर्यों ने, बी दे रखा है छायावादी कवियों ने, सी दे रखा है रीतिकाल कवियों ने, डी दे रखा है आलोचकों ने। इनमें से बिल्कुल सही जवाब कौन सा होगा? ऑप्शन ए जिन्होंने चूज किया है वो अपने आप में सही है, क्योंकि ब्राह्मी लिपि का प्रयोग सबसे पहले वेदों में किया गया था, वेदों की रचनाओं में शुरू किया था किसने? वैदिक आर्यों ने। नब्बे नंबर का प्रश्न आपके सामने फिर से एक बार है, वर्णमाला में संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी? बताओ भाई। चार छह पांच तीन, संयुक्त व्यंजन की संख्या चार। अगर मैं यहां व्यंजन छोड़ के लिख दूं संयुक्त स्वरों की संख्या, तब कितनी होगी? तब भी चार होगी, ठीक है। संयुक्त व्यंजन भी चार है, संयुक्त स्वर भी। पहले व्यंजनों को देख लेते हैं, ठीक है, आप जानते होंगे कौन कौन से हैं। तो संयुक्त अगर व्यंजन की मैं बात करूं तो सबसे पहले आपके संयुक्त व्यंजन के तौर पर कौन सा आता है? छा, ठीक है, इंग्लिश में जिसको के एस एच लिखते हैं, क्षत्रिय वाला छा। इस ये किससे मिलकर बना है ये भी जानते रहिए, का धन मूर्धन्य से मिलकर बनता है छा। फिर आता है आपका त्रा, त्रा तावर्ण और रा से मिलकर बनता है। फिर आपका आता है ज्ञा, ज्ञा जा और इया से मिलकर बनती है ज्ञा। और अगला जो आता है ये आता है श्रा, मिश्रा वाला, ठीक है। तो श्रा में तालबिशा और रा मिलकर बनाते हैं क्या? श्रा बनाते हैं। तो ये चार आपके क्या हैं, एक तरीके से संयुक्त व्यंजन है। अग, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इक्यानवे नंबर प्रश्न आपके सामने है, HINDI वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? पहला है अ आ, दूसरा दे रखा है ई ई, सी दे रखा है उ ऊ, डी दे रखा है अंक आ। अयोगवाह वर्ण किसको बोलते हैं? विसर्गों को बोलते हैं, तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद अगला प्रश्न इक्यानवे के बाद बानवे आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सी वर्तनी शुद्ध है? बहुत ध्यान से पढ़िएगा। पहली वर्तनी दे रखा है ऑप्शन ए के तौर पर व्यवसायिक, दूसरी दे रखी हस्तक्षेप, सी दे, दे रखी है कालिदास, डी दे रखी है रिद्धि। इन चारों में से सही बताओ।
ठीक है, बिल्कुल सही। जिन्होंने वर्तनी के तौर पर चूज कर लिया है रिद्धि, वो बिल्कुल सही है, ठीक है, क्योंकि व्यवसायिक की वर्तनी ये गलत है, व्यावसायिक होगा, ठीक है, व्यावसायिक होगा, ये वर्तनी शुद्ध होती है। हस्तक्षेप, हस्तक्षेप होगा, ठीक है, हस्तक्षेप सही वर्तनी होती है। कालिदास, कालिदास होता है, कालिदास नहीं होता है, ठीक है, ऑप्शन डी तो आपका सही ही है। अगला बढ़ते हैं तिरानवे नंबर, दिग्गज का सही संधि विच्छेद बताओ भाई। दिग्गज का संधि विच्छेद, ऑप्शन ए देखिए दिग्धन गज, बी दे रखा दिग्धन गज, सी दे रखा दिगुधन गज, डी दे रखा है दिग्गधन जा। तो जानते हैं यह व्यंजन संधि है, व्यंजन संधि का प्रथम नियम ही है, ठीक है। तो दिग्धन गज, जहां पर का वर्ण का मेल या प्रथम जो आपके वर्ण आते हैं हर एक उसमें वर्ग में का खा, जैसे का हो गया, पा हो गया, चा हो गया, ता हो गया, मा, ठीक है, इनमें से संबंधित जितने भी वर्ण आते हैं, टा हो गया, इनका मेल अगर इनके तीसरे किसी वर्ण से हो रहा है तो वहां पर पहले के स्थान पर तीसरा वर्ण हो जाता है। यह व्यंजन संधि का नियम है। तो दिग्गज क्या होगा आपका, व्यंजन संधि का है और बी विकल्प एकदम सही है। अगला चौरानवे प्रश्न नंबर प्रश्न आपके सामने है, अतएव में कौन सी संधि होगी? स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, अपवाद, ठीक है, इन चारों में से बताओ कौन सा है, ठीक है। तो अतएव में अगर हम बात करें चौरानवे नंबर जो प्रश्न है, इसमें जो विकल्प आप सी चूज कर रहे हैं वो लोग बिल्कुल सही है, क्योंकि अतः धन एव मिलके बनाता है अतएव, अतः धन एव जब करेंगे तब बनता है अतएव। पंचानवे प्रश्न आपके सामने है, वियोग में कौन सा उपसर्ग है? पहला दे रखा है वी, दूसरा दे रखा है ओग, सी दे रखा है गा और डी दे रखा है बिद। तो वियोग में जो उपसर्ग है, जिन्होंने विकल्प ए के बारे में सोच रखा है वो बिल्कुल सही सोच रखे हैं। छियानवे नंबर प्रश्न आपके सामने है, उड़ान में कौन सा प्रत्यय है? विकल्प देखते हैं आई, अन, ई, आन, इन चारों में से चूज करिए। उड़ान में अगर हम प्रत्यय की बात करें तो आन है, क्योंकि प्रत्यय क्या लगते हैं, सबसे बाद में लगते हैं। छियानवे के बाद सत्तानवे नंबर प्रश्न आपके सामने है, ठीक है। सत्तानवे नंबर अगर प्रश्न की मैं बात करूं, चरण कमल में कौन सा समास है? बहुत बढ़िया प्रश्न फिर से एक बार आपके सामने आ गया। चरण कमल में पहला दे रखा है अव्ययी भाव, दूसरा दे रखा है तत्पुरुष, सी दे रखा है कर्मधारय, डी दे रखा है तद जो है द्वंद्व। इन चारों में से चुनना है। चरण कमल का अगर आप अर्थ देखें, ठीक है, तो कमल रूपी चरण, कमल रूपी चरण दूसरे पद की बहुत प्रधानता आ गई, ठीक है। तो इनमें कौन सा होगा? या जहां पर जो है क्या उपमेय और उपमान किया है तो वहां पर सब किसकी बात होती है, कर्मधारय की, तो ये कर्मधारय समास हो गया। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, सत्तानवे नंबर। अगला जो है सत्तानवे के बाद अट्ठानवे नंबर प्रश्न पर चलते हैं। त्रिलोचन में कौन सा समास है? त्रिलोचन में समास कौन सा है? ऑप्शन देखते हैं, कर्मधारय, बहुव्रीहि, सी दे रखा है आपका तत्पुरुष और डी जो आपका ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन डी के बारे में अगर हम बात करें तो डी दे रखा है अव्ययी भाव। इन चारों में से आपको चूज करना है कि कौन सा विकल्प यहां पर आपका होने जा रहा है। तो चलिए इसमें देखें, त्रिलोचन, त्रिलोचन का अर्थ क्या है? महादेव को बोलते हैं त्रिलोचन, त्रिनेत्रधारी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इन दोनों पदों से हट के तीसरे पद की व्याख्या की गई है, तो बहुव्रीहि समास का एक उदाहरण है त्रिलोचन, ठीक है। निन्यानवे नंबर प्रश्न आपके सामने है, पान का तत्सम क्या है? पान का तत्सम पण, पान, तांबूल, तालक, इन चारों में से तांबूल शब्द क्या है? पान का तत्सम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सौ नंबर प्रस्तर का शब्द तद्भव क्या होगा? इससे पहले एक आया था, इसीलिए मैंने इसको फिर से चूज किया कि आपका एक तरीके से कहीं ना कहीं दिमाग फिर से उस पर काम करे। प्रेस, पीतल, पसीना, पत्थर, ये पूछा गया है प्रस्तर का तद्भव, ठीक है, UPSSSC के द्वारा। तो बिल्कुल सही, जिन्होंने डी विकल्प चूज किया पत्थर, वो बिल्कुल सही है। तो दोस्तों ये सीरीज कैसी लगी इसके बारे में जरूर comment करके बताएं। इसकी पीडीएफ सबसे नीचे लगा दी जाएगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी ऐसे ही लगातार हम आपके लिए लगातार क्विज लेकर आए आठ सौ प्रश्नों से संबंधित। ये प्रश्न अपने आप में बहुत ज्यादा अच्छे हैं। चैनल नहीं subscribe किए हैं तो जरूर subscribe करें। बाकी इससे नेक्स्ट जो सीरीज होती है उससे मिलते हैं हम आपसे एक बार कल। और एक बार दोस्तों जरूर comment के माध्यम से हमें बताते रहें कि यह सीरीज आपके लिए कितनी ज्यादा उपयोगी साबित होती है, जिससे कि हम ज्यादा से ज्यादा प्रयास करेंगे अन्य विषयों के भी आपके इसी तरीके के प्रश्न शामिल करें और आपके सिलेक्शन की ओर कहीं ना कहीं हमारी टीम Pariksha Plus मददगार साबित हो। अपने दोस्तों को भी इस चैनल के बारे में जरूर बताएं। टेस्ट सीरीज हमारी जूनियर असिस्टेंट चल रही है, उसको भी आप खरीद सकते हैं, ना परचेज किए हैं, उसमें बहुत कुछ हम आपको दे रहे हैं। टेस्ट सीरीज के अलावा उसका वीडियो सोल्यूशन दे रहे हैं, उसकी संपूर्ण व्याख्या दे रहे हैं, सब कुछ उसमें मिल जाएगा। तो एक बार चैनल जरूर subscribe करें। कल फिर मिलते हैं एक नई सीरीज के साथ। अलविदा।